Hello and welcome to all, आप सभी का बहुत बहुत मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल SSG GURUKUL पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग, है ना। आज हम लोग UPPSC RO/ARO के पेपर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। यहां पर हम लोगों ने प्रीवियस ईयर के पेपर को उठाया है, जिससे आप लोग को यह पता चल जाएगा कि लेवल कैसा रहने वाला होता है पेपर का, और आप अपने कॉपी किताब उठाकर बैठ जाएंगे। एक कॉपी ले लेंगे, एक पेन ले लेंगे। 140 प्रश्न यहां पर लगे होंगे, इन 140 प्रश्नों को आपको सॉल्व करना होगा। अब अगर हम 140 प्रश्न सॉल्व कराने बैठ गए, आप तो जानते ही हैं, फिर तो रात भी कम पड़ जानी है, क्योंकि 25 क्वेश्चन 30 क्वेश्चन हम इतना एक्सप्लेन कर देते हैं कि वो आपके 3 घंटे ले लेता है। तो यहां पर आप लोग को कॉपी और पेन उठाना है। 3 घंटे में कोशिश करूंगा कि 3 घंटे में 140 प्रश्न और उससे संबंधित जो प्रश्न आने वाले हैं उन सभी का सोल्यूशन मैं आपको दे पाऊं, ठीक है। किसी भी पेपर में 50% जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत आसान होते हैं, वो आपको लूसेंट से, है ना, वनडे लेवल वाली जो बुक्स आती हैं उन सभी से मिल जाएंगे। लेकिन 50% जो क्वेश्चन होंगे वो आपको स्टैंडर्ड बुक से मिलते हैं, विपिन चंद्रा, सतीश चंद्रा, एस के पांडे, है ना, जो स्टैंडर्ड बुक आपको अलग अलग सब्जेक्ट की अलग अलग पढ़नी पड़ती है। फिर मिक्सअप वाली बुक से आपका काम नहीं चल पाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पहले से ही बेस्ट ऑफ लक कर देता हूं कि कितने आप प्रश्न सही करेंगे, और सभी लोग लाइक करेंगे सेशन को, शेयर करेंगे। और 15 जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है धुआंधार तरीके से, है ना। सिलेक्शन की गारंटी के साथ साथ रैंक की गारंटी भी हम लोग लेते हैं। तो अधिकारी बैच संख्या 24 15 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, अभी ऑफर पर है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन करें, ठीक है ना। 15 के बाद, फिर इसके बाद आप ये बैच ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, फिर आपको दिक्कत आएगी। चलिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने दिया गया है और आप इसको देखेंगे और अच्छे से इसका उत्तर करेंगे। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, और ये हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है ताकि बाइलिंगुअल वाले बच्चों को फायदा हो। सबसे पहले हम लोग को पता होना चाहिए कि चीनी यात्री की अगर हम लोग बात करें, यदि हम लोग चीनी यात्री की बात करें तो हम लोग सूत्र बचपन से ही याद करते आ रहे हैं, फांसी हुई। हम लोग सूत्र याद करते आ रहे हैं, फांसी हुई तो फा से हो जाएगा फाहयान, सी से हो जाएगा सीत्सुंग, हा से हो जाएगा ह्वेनसांग और ई से हो जाएगा इत्सिंग। ई से क्या हो जाएगा? इत्सिंग हो जाएगा। क्लियर है? तो फाहयान, सित्सुंग, ह्वेनसांग और इत्सिंग, ये आपका आंसर है चीनी यात्रियों में। अब हमको पता है जो फाहयान था वो पहला चीनी यात्री था और ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आया था। किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आया था।
चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आया था, है ना। इसके बाद जो ह्वेनसांग है वो आपके हर्षवर्धन के दरबार में आया था, हर्षवर्धन के दरबार में। और हर्षवर्धन 606 से 647 ईस्वी तक शासन करता है। कब तक मेरे बच्चों? आप कहेंगे 606 से 647 ईस्वी तक शासन करता है। और जो चंद्रगुप्त द्वितीय है वो आपका 399 के आसपास रह रहा होता है। तो यानी कि जो फाह्यान है वो 399 से लेकर 414 ईस्वी तक रहेगा। अब कह रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अभी जो अल मसूदी है ये आपका 10वीं शताब्दी यानी नौ सौ सत्तावन है ना ईस्वी के आसपास आया था। गुर्जर प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक महिपाल के समय, किसके समय मेरे प्यारे भाइयों? आप कहेंगे महिपाल के समय आया था। इसका अगर आपको देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है, अगर हम लोगों को इसका आंसर बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो देखेंगे ह्वेनसांग 606 से 647 तक क्या था, हर्षवर्धन का शासन था, यानी 647 के पहले आकर चला गया होगा, ये बिल्कुल सही है। फाह्यान बिल्कुल सही है, अल मसूदी ये तो बिल्कुल सही है। आपका जो गलत हो जाएगा वो इत्सिंग गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये 671 में आया था और 693 में चला गया था। हाँ, तो जो इत्सिंग था वो 671 में आया था, 671 ईस्वी में आया था और 693 ईस्वी में चला गया था। समझ में आ गया। और यहां पे लिखा है 671 से 695, ये जो 695 दिया गया है यही आपका गलत हो जाएगा, है ना। तो यहां पर इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है। यहां पर इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी। तो जितने भी लोगों ने सी आंसर लगाया है वो अपने आप को बस ध्यान रखेंगे कि उनके कितने क्वेश्चन आज सही हुए हैं, ठीक है। वो इतना ध्यान रखेंगे इसमें कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। हाँ, सी गलत है, बिल्कुल सही बताया, सी आपका रॉन्ग है। अगले प्रश्न पर आते हैं, है ना। अब इसमें से और भी प्रश्न बना सकता है, जैसे जैसे समझिएगा, जैसे अफ्रीका के मोरक्को से, अफ्रीका के मोरक्को से, अफ्रीका के मोरक्को से 1333 ईस्वी में, 1333 ईस्वी में कौन आया था? आप कहेंगे इब्न बतूता आया था। कौन आया था? इब्न बतूता आया था। अफ्रीका के मोरक्को से कौन आया था? इब्न बतूता आया था। और इसकी किताब का नाम क्या था? आप कहेंगे सर जी रेहला था। और ये किसके दरबार में पहुंचा था? आप कहेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। आप कहेंगे किसके दरबार में पहुंचा था? तो आप कहेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में पहुंचा था। मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में पहुंचा था। क्लियर है? उसी हिसाब से पूछेगा आपसे कि बताइए पीटर मुंडी, आपसे क्वेश्चन पूछेगा पीटर मुंडी और मनुची किसके दरबार में पहुंचे थे या कहां के थे? तो पीटर मुंडी और मनुची ये शाहजहां के दरबार के हैं, है ना। और ये कैसे यात्री हैं? तो आप कहेंगे सर ये इटली के यात्री हैं। ये कहां के यात्री हैं? आप कहेंगे सर ये इटली के यात्री हैं। बात समझ में आ रही है? तो Peter Mundy, Manucci, Francis Bernier, Tavernier, ऐसे करके और भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको लगा देना है।
ठीक है, आगे बढ़ा जाएगा हम लोग, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है? कह रहा निम्नलिखित में से किन किन राजाओं को, निम्नलिखित में से किन किन राजाओं को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया था? ऑप्शन में है हर्षवर्धन, ऑप्शन में है गोपाल, ऑप्शन में है यशोवर्मन, ऑप्शन में है नंदीवर्मन पल्लवमल, है ना। तो चलिए इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं ताकि आपका ज्यादा जूम ना करना पड़े। चल इतना कर दिया, ठीक है। तो अब यहां पर हम लोग देखते हैं, जैसे हर्षवर्धन, हर्षवर्धन को जनता ने नहीं चुना था। हम लोग को पता है कि हर्षवर्धन को जनता ने नहीं चुना था। आपको पता है कि हर्षवर्धन, हर्षवर्धन जो था, है ना, उसकी राजधानी शुरुआत में थी थानेश्वर। हर्षवर्धन की राजधानी क्या थी? थानेश्वर, है ना। और इसने अपनी राजधानी किसको बनाया था? कन्नौज को। और कन्नौज में कौन सा वंश चल रहा था? मौखरी वंश चल रहा था। और मौखरी वंश का शासक कौन था? आप कहेंगे ग्रहवर्मन था। अरे हाँ कि ना, कौन था? ग्रहवर्मन था। और ग्रहवर्मन की हत्या किसने कर दी थी? ग्रहवर्मन की हत्या मालवा के राजा देवगुप्त ने कर दी थी। इसके बाद बदला लेने के लिए शशांक और ग्रहवर्मन आपस में मित्र हो गए थे, हाँ कि ना। फिर शशांक की हत्या करी थी किसने? हर्षवर्धन ने। किसकी सहायता से? असम के कामरूप वंश के राजा भास्कर वर्मन की सहायता से। याद आ रहा है कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन? ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो जहां जहां हर्षवर्धन लिखा हो वहां वहां आप काट सकते हो। तो एक एक जहां लिखा होगा आप वहां काट सकते हो। तो हमने यहां पर लिखा था, इसको काट दिया। इसके बाद मालवा का राजा था यशोवर्मन, मालवा का राजा था यशोवर्मन, और इसको भी जनता ने गद्दी पर नहीं बिठाया था। जहां जहां तीन लिखा हो वहां वहां काट सकते हैं। तो तीन यहां पे लिखा गया है, है ना। इसके बाद तीन यहां पे लिखा गया है। तो बस दो आपके पास एक ही उत्तर मिल जाता है, वो कौन सा जाता है? सी। आपके पास सिर्फ एक उत्तर मिलता है, वो कौन सा जाता है? सी। यानी कौन कौन सा हो जाएगा आंसर? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? आपका उत्तर हो जाएगा गोपाल, है ना, गोपाल। ये बंगाल में पाल वंश की स्थापना करी थी इसने, इसने बंगाल के पाल वंश की स्थापना करी थी। शशांक की मृत्यु हो जाने के बाद, ये शशांक वही है मेरे बच्चों, ये शशांक वही है, है ना, जिसने बोधि वृक्ष को कटवाकर गंगा नदी में फिंकवा दिया था, जिसने बोधि वृक्ष को कटवाकर गंगा नदी में फिंकवा दिया था। शशांक की हत्या जब हर्षवर्धन ने कर दी तो बंगाल में अराजकता का शासन हो गया। तब जनता ने मिलकर ही गोपाल को, है ना, बंगाल का राजा बनाया और गोपाल ने पाल वंश की स्थापना की। धर्मपाल जो था, है ना, जो धर्मपाल था वो पाल वंश के शासकों में से एक होगा जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की भी स्थापना करवाई थी, है ना। तो इसका आंसर दो तो रहेगा, दो और चार। एक नंदी वर्मन, है ना, नंदी वर्मन जो पल्लव मल है, इसी को हम लोग कहते हैं नंदी वर्मन द्वितीय। ये कौन सा शासक है? आप कहेंगे पल्लव शासक है।
ये कौन सा शासक है? आप कहेंगे सर पल्लव राजा है, है ना। अगर आपने पी एस वन पिक्चर देखी है, P S one, P S two, उसमें आपको पल्लव, राष्ट्रकूटा, चोल, चेर, पांड्या, उन सब के बारे में पता चल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इसका सही उत्तर है सी। अपना अपना डिसाइड कीजिएगा कितने कितने आपने आंसर सही करे हैं। अगला, निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान के शासनकाल में शाही महलों में हिंदू देवी देवताओं की पूजा होती थी? है ना, एक ऐसा एक ऐसा व्यक्ति है, है ना, जिसको जिसके बारे में कहा जाता था इस्लाम खतरे में है। इसने मोहम्मद पैगंबर का खुद को सेनापति बनाया था, है ना। हिंदू धर्म से परिवर्तित ये मुसलमान था। बात समझ आ रही है? वो कौन सा व्यक्ति होगा, है ना। हमने आपको इतने हिंट दिए हैं, हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था, हमने आपको हिंट भी दिया है, इसका उत्तर बताएंगे फटाक से। वह हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था। नंबर एक, हिंदू, ज्यादा पतला हो गया क्या? हाँ, हिंदू धर्म से मुस्लिम, हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था, हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था। यह पहला क्वेश्चन, पहली हिंट है। दूसरी हिंट इसमें देता हूं, इसके समय में कहा गया इस्लाम खतरे में है, इस्लाम खतरे में है, यह इस्लाम का शत्रु है, यह इस्लाम का शत्रु है, यह इस्लाम का शत्रु है। इसने खुद को पैगंबर का सेनापति घोषित किया था, पैगंबर का सेनापति। तो चलिए, इतने क्वेश्चन के आंसर हिंट काफी हैं आप लोगों के लिए। अब आप बताएंगे। तीसरे का सी बता रहे हैं सब लोग। सी मतलब नसरुद्दीन खुसरो शाह, बिल्कुल सही, आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया है। आंसर है आपका नसरुद्दीन खुसरो शाह। ठीक है, नसरुद्दीन खुसरो शाह, इसके बारे में आपको याद कर लेना है। तो नसरुद्दीन खुसरो शाह से और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था? अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था, तो अगर नसरुद्दीन खुसरो शाह आंसर ना आए तो आप कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी भी लगा सकते थे। आप क्या लगा सकते थे? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी लगा सकते थे, मुबारक खिलजी लगा सकते थे। और कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी तो अलग ही व्यक्ति था, है ना। ये दरबार में नंगा आकर बैठ जाता था, कभी-कभी तो औरतों की पोशाक आकर बैठ जाता था, कभी-कभी अपने मंत्रियों से भी कह देता था कपड़े उतार दो, है ना, और सब लोग नंगे बैठ जाओ। बात समझ में आ रही है? हाँ कि ना? क्लियर है? तो आपका आंसर क्या जाएगा? तो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, यहां पे याद रखिएगा, है ना, इसके दरबार में भी चीजें खराब हुई थी। तो इसका आंसर होगा नसरुद्दीन खुसरो शाह। अगला अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? कह रहा है निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा के लिए एक विशेष सेना को नियुक्त किया था, है ना। अब साम्राज्य की सुरक्षा के लिए अगर मिडिवल हिस्ट्री की जब हम लोग बात करते हैं तो मिडिवल हिस्ट्री में हम लोग मंगोलों के आक्रमण से बचने की कोशिश करते हैं, है ना। तो याद रखिएगा सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा के लिए एक विशेष सेना को नियुक्त किया था। तो किसकी सेना के लिए? कहेंगे मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए, मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए, मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए, बचने के लिए। और एक बात बताता हूं मैं आपको, एक बात बताता हूं आपको, सुन के बड़ा मजा आएगा, है ना। बाहरी सीमा, बाहरी सीमा की रक्षा करने के लिए, बाहरी सीमा की रक्षा करने के लिए जो वहां का मुस्तैद सेनापति था उसका नाम था गयासुद्दीन तुगलक। उसका नाम क्या था? गयासुद्दीन तुगलक। बात समझ में आ रही है? यही गयासुद्दीन तुगलक वो राजा है जिसने मंगोलों को, इसने मंगोलों को 29 बार हराया है। 29 बार मंगोलों को हराया है। 29 बार मंगोलों को इसने क्या किया है मेरे बच्चों? हराया है। क्लियर है? और, और तुगलक वंश की स्थापना भी की थी, तुगलक वंश की स्थापना भी की थी। समझ में आ गया? लेकिन इंपॉर्टेंट है कि किसने किया था यह काम, तो आप कहेंगे अलाउद्दीन खिलजी। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी को ही हम लोग अली गुरसास्प कहते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि अली गुरसास्प किसका नाम है, तो आप कहेंगे अलाउद्दीन खिलजी का नाम है। अलाउद्दीन खिलजी से बहुत सारे प्रश्न हैं, लेकिन अभी इसको बारे में दो तीन प्रश्न याद कर लो क्योंकि समय हमारे पास कम, काम ज्यादा है। इसने, इसने क्या क्या बनवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने क्या क्या बनवाया था? अलाई मीनार, अलाई मीनार, अलाई दरवाजा, अलाई मीनार, अलाई दरवाजा, जमायत खान मस्जिद, जमायत खान मस्जिद, सीरी का किला, सीरी का किला, सीरी का किला, याद रखिएगा। तो अलाई दरवाजा, अलाई मीनार, अलाई दरवाजा, अलाई मीनार, सीरी का किला और जमायत खान मस्जिद, ये सब किसके बनवाए थे? आप कहेंगे अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाई थी। अलाउद्दीन की मृत्यु किस रोग के कारण हुई थी? अलाउद्दीन की खिलजी की मृत्यु किस रोग के कारण हुई थी? तो आपका आंसर क्या आएगा? आप कहेंगे जलोदर रोग के कारण हुई थी। कौन से रोग के कारण? जलोदर। आप कहेंगे ड्रॉप्सी, याद रखिएगा इंग्लिश में लिखकर आएगा ड्रॉप्सी, जलोदर रोग के कारण हुई थी। जबकि अच्छा बताइए, ये अकबर की मृत्यु कैसे हुई थी? अकबर की मृत्यु कैसे हुई थी? तो आप कहेंगे डायरिया से, है ना। अकबर की मृत्यु कैसे हुई थी? आप कहेंगे सर डायरिया से हुई थी, है ना। राजा राम मोहन राय की मृत्यु कैसे हुई थी? राजा राम मोहन राय की मृत्यु कैसे हुई थी? आप कहेंगे सर मेनिनजाइटिस से हुई थी। किससे हुई थी? मेनिनजाइटिस रोग से हुई थी। बात समझ आ रही है? तो ऐसे करके क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, याद रखिएगा, है ना। आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं वरना बहुत टाइम लग जाएगा। बलबन से दो क्वेश्चन याद कर लो अभी, तो बलबन से अभी दो क्वेश्चन याद कर लो। पहला, लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? आप कहेंगे बलबन ने, है ना। राजत्व सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था? राजत्व डिवाइन थ्योरी या किंगशिप थ्योरी, राजत्व सिद्धांत या डिवाइन थ्योरी या किंगशिप थ्योरी किसने दी थी? बलबन। अगला, इसने।
इसने लाल महल का निर्माण करवाया था और चालीसा दल को समाप्त कर दिया था। चालीसा दल को समाप्त कर दिया था। चालीसा दल को समाप्त कर दिया था। यह इंपॉर्टेंट रहेगा, चालीसा दल को समाप्त कर दिया था। और ये वनडे लेवल के पेपर में क्या आता है कि किसने अपने दरबार में फारसी रीति रिवाज शुरू किए थे, जैसे नवरोज त्योहार मनाना, है ना, जैसे सिजदा और पाबोस, जैसे सिजदा और पाबोस। तो ये सब आपको आंसर पता है, बलबन है, अब ज्यादा नहीं बताऊंगा, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है मुगल बादशाह द्वारा नियुक्त, मुगल बादशाह के द्वारा नियुक्त, सुनिएगा क्वेश्चन अलग है, कह रहा मुगल बादशाह के द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार कौन था? तो मुगल बादशाह द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार कौन था? ये वही था जिसने जैसे ही उसके हाथ में बंगाल की सूबेदारी आई, उसने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद कर ली। बात समझ में आ रही है? तो आपको हिंट दे देता हूं, इसका उत्तर वही है जिसने अपनी राजधानी, जिसने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद कर ली, ढाका से मुर्शिदाबाद कर ली। बताएंगे कौन होगा इसका आंसर? तो आप कहेंगे, और किसने बनवाया था? आप कहेंगे 1717 में, 1717 में मुगल सम्राट था आपका फर्रुख सियर। कौन था आपका आंसर? फर्रुख सियर। और फर्रुख सियर को कहते हैं घृणित कायर, फर्रुख सियर को कहते हैं घृणित कायर। और इसने किसको बनाया था? मुर्शीद कुली खां को। किसको बनाया था? आपका उत्तर आएगा मुर्शीद कुली खां, इसका सही उत्तर है, है ना। तो मुगल बादशाह फर्रुख सियर, ये फर्रुख सियर वही है जिसके फोड़ा निकल आया था, है ना, जिसके क्या निकल आया था? फोड़ा निकल आया था। और हैमिल्टन ने इसका इलाज किया था। और किसने किया था? हैमिल्टन नाम के चिकित्सक ने इसका इलाज किया था। फिर फर्रुख सियर फरमान जारी हुआ था, है ना, और उस फरमान के तहत ब्रिटिश सरकार यानी ब्रिटिश सैनिकों को, है ना, ब्रिटिश कंपनी को, फिर इसके बाद, है ना, जो साम्राज्य का विस्तार किया है वो तो आप जानते ही हैं। Okay, thank you very much. चलिए आगे बढ़ा जाए तो सरफराज खां, सुजाउद्दीन मोहम्मद खां, अलीवर्दी खां, आंसर होगा मुर्शीद कुली खां। अगला क्वेश्चन, बाकी बंगाल का नवाब जब पढ़ाऊंगा तो आगे बढ़ जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे गुरु नानक देव ने अपना उत्तराधिकारी घोषित किया? बाला, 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 ओ बाला, नहीं। आंसर क्या है? गुरु नानक देव के बाद कौन आया था? गुरु अंगद देव। गुरु नानक देव के बाद कौन आया था? अंगद देव आए थे, है ना। कहते नहीं है नानक अपना अंग, है ना, दान करके अमर हो गए। बात समझ आ रही है? नानक अपना अंग दान करके क्या हुआ? अमर होकर रामदास के पास चले गए, जैसे गुरु अंगद देव, है ना। तो इसके बाद कौन सा आएगा? इसके बाद कौन सा आएगा बताइए जल्दी से, जल्दी। अमरदास, रामदास, फिर अर्जुन देव, गुरु अर्जुन देव। अब देखो ये क्या कह रहा है, जो अंगद देव थे ना, अंगद देव, इन्हीं को कहा जाता था बाबा लहना। इन्हीं को क्या कहा जाता था? बाबा लहना। बात समझ आ रही है? और आज देखिएगा रामदास है ना, सिखों के चौथे गुरु, सिखों के चौथे गुरु रामदास की, रामदास की बहन है ना बीबी भानी को, किसको? बीबी भानी को अकबर ने, अकबर ने 500 बीघा जमीन दान में दी थी, 500 बीघा जमीन दान में दी थी। और इसी 500 बीघे जमीन पर ही क्या बनाया गया था? इसी 500 बीघा जमीन पर ही क्या बनाया गया था? आप कहेंगे अमृतसर बनाया गया। और अमृतसर में क्या बनाया गया? स्वर्ण मंदिर बनाया गया। बात समझ में आ रही है? या हरमिंदर साहिब कहते हैं, हरमिंदर साहिब, समझ में आ गया? चलिए, सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव की हत्या किसने कर दी थी? तो आप कहेंगे जहांगीर ने। जहांगीर ने क्यों कर दी थी? क्योंकि जहांगीर के, के विरोधी उसी का बेटा था खुसरो को अर्जुन देव ने राजा बनने का आशीर्वाद दे दिया था। समझ में आ गया? इसलिए क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से कौन सा भारत आने वाला यात्री पुर्तगाल देश का नहीं है? आपको पता है पुर्तगाल याद करने के लिए हम लोगों को याद करना पड़ता है डी शब्द, वाई डी कोलावारी कोलावारी डी। समझ में आ गया? अब यहां डी तो लिखा नहीं है, डोमिंग डुआर्ट लिखा तो है, देखो यहां पे लिखा है डोमिंग डुआर्ट नूनीज, नाम से पता चल रहा है। और हमने शुरुआत में ही आपको बताया, हमने शुरुआत में ही आपको बताया कि पीटर मुंडी और मनुची, पीटर मुंडी और मनुची ये कैसे यात्री थे? इटली के यात्री थे। बात समझ में आ रही है? और किसके दरबार में गए थे? आप कहेंगे सर जी शाहजहां के दरबार में गए थे। बात समझ आ रही है? और एक और है फ्रांसिस बर्नियर, फ्रांसिस बर्नियर और ट्रेवेनियर। अब इसके बारे में बताएंगे आप, ये आपका हो गया होमवर्क, है ना। होमवर्क देते रहते हैं ताकि आप लोग सर्च करें और खुद ढूंढें। जब आप खुद मेहनत करते हैं तो उसका अलग भौकाल होता है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी। अभी जब दस, जब दस करवा लेंगे तो फिर आप बताना दस में से कितने सही करे आप लोगों ने। अगला, अगला प्रश्न कह रहा है लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की, क्या ये सच बात है? जल्दी बताओ क्या ये सच बात है? ये पूछ क्या रहा है, एक सेकंड रुको। अच्छा, काल क्रमानुसार इसको व्यवस्थित करना है, तो सच बात और झूठ बात की बात ही नहीं हो रही यहां पे। यहां पे सच बात और झूठ बात की तो बात ही नहीं हो रही है। सबसे पहले जब आप पढ़ते हैं विदेशों में स्थापित संस्थाएं, समझ रहा हूं ना, जब आप पढ़ते हैं आधुनिक इतिहास में विदेशों में स्थापित क्रांतिकारी संस्थाएं, तो उसी से ये क्वेश्चन एक पूछा गया है। देखो, हिक्की ने बंगाल गजट का प्रकाशन किया, बिल्कुल सही है, जेम्स अगस्त हिक्की ने बंगाल गजट का प्रकाशन किया था। कब किया था? आपको मैंने बताया भी है, वनडे लेवल में एक क्वेश्चन पढ़ाए मैंने, क्या? सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स अगस्त हिक्की ने किया था। इसके बाद देखिएगा, जब हमने आपको पढ़ाया भारत में शिक्षा का विकास, भारत में शिक्षा का विकास, बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया, है ना। चलो किसी ने तो पकड़ा, किसी ने तो पकड़ा, बहुत बढ़िया। बंगाल गजट कब बना था? 1780 में, और सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने करी थी? सर विलियम जोन्स ने करी थी। और यहीं पर तो आपके थे विल्किंस, जिसने गीता का अनुवाद किया था। बहुत बढ़िया, क्लियर। अगला, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? 1905 में। कब की गई थी? 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा, और लाला हरदयाल ने 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की थी। क्लियर है। गदर पार्टी का मुख्यालय क्या था? गदर पार्टी का मुख्यालय क्या था? आप कहेंगे सैन फ्रांसिस्को। क्या आएगा? San Francisco. क्लियर। और गदर पार्टी का अध्यक्ष कौन था? गदर पार्टी का अध्यक्ष कौन था? आप कहेंगे सोहन सिंह भाकना। कौन थे? सोहन सिंह भाकना। समझ में आ गया? तो याद रखिएगा गदर पार्टी के अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना थे। अब क्या उत्तर आएगा? 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक। आंसर क्या आएगा? इसको मिलाओ ना। आ, पहले क्या आ जाएगा? 1780, तीन से स्टार्ट होगा, तीन के बाद क्या आएगा? चार आएगा, तीन के बाद क्या आएगा? चार आएगा, तीन चार दो एक, इसका आंसर हो जाएगा बी। तीन चार दो एक, इसका आंसर हो जाएगा बी, बी फॉर बॉल। समझ में आया? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला करा, फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? देखते हैं भाई, आपको पता है फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना है ना 10 जुलाई 1800 में की गई थी, 10 जुलाई सन 1800 में की गई थी। और इसमें इसमें भारतीय सैनिकों को ट्रेनिंग दी जाती थी, भारतीय सैनिकों को क्या की जाती थी? प्रशिक्षण प्रदान किया जाता था, प्रशिक्षण प्रदान किया जाता था, है ना। और ये सब क्यों हुआ था? क्योंकि लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली ने क्या किया था? लॉर्ड रिचर्ड वेलेजली ने है ना सहायक संधि की शुरुआत करी थी, सब्सिडरी अलियांस की शुरुआत करी थी, सहायक संधि की शुरुआत करी थी। लेकिन 1802 में इसको बंद कर दिया गया और इंग्लैंड के हेलबेरी कॉलेज में प्रशिक्षण देना शुरू कर दिया गया था। तो चलिए क्या लिखा गया है, इसकी स्थापना 10 जून 1800 को हुई। बस गलत यहीं पर हो गया कि 10 जून लिख दिया गया है, आंसर 10 जुलाई होगा। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश अधिकारियों को भारतीय भाषाओं की शिक्षा देना है। बिल्कुल सही है। भारतीय सैनिक क्या कर रहे थे? भारतीय सैनिकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा था। किसके लिए? कि ब्रिटिश अधिकारियों को वो ट्रेनिंग दें, ब्रिटिश अधिकारियों को वो क्या दें? ट्रेनिंग दें। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिर्फ दो सही हो जाएगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? केवल दो।
इसका उत्तर हो जाएगा केवल दो। आगे दसवां क्वेश्चन देखेंगे, आ, बड़ा कर देता हूं इसको, दसवां क्वेश्चन देखेंगे, बड़ा कर देता हूं, ठीक है। चलिए, इतने बड़े बड़े प्रश्न आते हैं पेपर में, है। चलिए पढ़िए क्या कह रहा है। भारतीय प्रश्न, सॉरी ऊपर से पढ़ना है, कथन और कारण, ठीक है। भारतीय प्रश्नों पर विवेचना के लिए, भारतीय प्रश्नों पर विवेचना के लिए दादा भाई नौरोजी ने अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किया था। बिल्कुल सही है, दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किया गया था, यह हंड्रेड परसेंट सही है। इसके बाद वह ब्रिटिश जनमानस को प्रभावित करना चाहते थे, भैया ये तो दोनों सही हो गया। ब्रिटिश जनमानस को प्रभावित करने के लिए ही शायद लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई है, हाँ कि ना। ब्रिटिश जनमानस को प्रभावित करने के लिए ये कारण है और ये कथन है, है ना। ये करने के लिए ये किया गया है, सही तो है, ये करने के लिए ये किया गया है, यानी ए भी सही है, आर भी सही है और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। इसका मतलब क्या होगा, इसमें इसमें जो भी आंसर होगा एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं। चलिए, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक, चेक कर लेते हैं। तो यहां पे ए और आर दोनों सही है, इसका सी आंसर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। अगला, बाकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी तो उसी में कर लीजिएगा। अगला प्रश्न करेंगे, हाँ दोनों सही है और सही व्याख्या भी कर रहा है। अगला क्वेश्चन करेंगे, भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? चलो करते हैं ना, देख रहे हो लेवल आप देख लीजिए, बस आप क्वेश्चन का लेवल देख लीजिए, ये प्रीवियस ईयर के पेपर के क्वेश्चन है, कैसे पेपर में क्वेश्चन आते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1919, इसको क्या कहते हैं? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। इसको क्या कहते हैं? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। इसको क्या कहते हैं? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, ठीक है। तो 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया जो भारत में होनी थी, बिल्कुल सही है। और भारत में कहां होनी थी? इलाहाबाद में। भारत में कहां होनी थी? तो आप कहेंगे प्रयागराज में। इसके बाद भारतीय सिविल सेवा में 1941 आते आते भारतीयों का प्रतिशत यूरोप वासियों से अधिक हो गया था, बिल्कुल सही है, यह भी सही है। तो ए भी एक भी सही है और दो भी सही है, तो हो जाएगा सी, बोथ एक और दो दोनों। अगला प्रश्न, ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध भोजपुरी में लोकप्रिय कविता फिरंगिया लिखने वाले कवि का नाम क्या है? है ना, भोजपुरी लोक कव, क्या नाम है? भोजपुरी लोकप्रिय कविता फिरंगिया लिखने वाले कवि का नाम क्या है? जल्दी बताएंगे स्पीड से। हिंट देता हूं, जब असहयोग आंदोलन चलाया जा रहा था तो असहयोग आंदोलन के दौरान ही बिहार के लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए लिखा गया था। बताएंगे जल्दी।
स्पीड से बताइए। मनोरंजन, ठीक है, बहुत बढ़िया। जिस बच्चे ने उत्तर दिया है वो बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है। मनोरंजन इसका बिल्कुल सही आंसर है। को मनोरंजन भी दिया है, रंजन भी दिया है। इनका पूरा नाम है मनोरंजन प्रसाद सिन्हा, ठीक है, मनोरंजन प्रसाद सिन्हा, मनोरंजन प्रसाद सिन्हा, इनका पूरा नाम क्या है? मनोरंजन प्रसाद सिन्हा। और ये राजेंद्र कॉलेज छपरा के प्रोफेसर थे। राजेंद्र कॉलेज छपरा के क्या थे? प्रोफेसर थे। और असहयोग आंदोलन के दौरान इन्होंने ये गीत लिखा था। असहयोग आंदोलन के दौरान 1921 में इन्होंने इसे लिखा था, ठीक है। अगला, काकोरी एक्शन, है ना, काकोरी ट्रेन एक्शन, अब तो नाम बदल दिया गया ना, क्या कर दिया गया? काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? काकोरी ट्रेन एक्शन, है ना। 9 अगस्त 1925 को यह कारनामा किया गया था, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल को, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में फांसी दी गई। राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में फांसी दी गई। राजेंद्र लाहिड़ी को, राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा जेल में फांसी दी गई, गोंडा जेल में, है ना। इसके बाद रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी दी गई, रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी दी गई। और इसके बाद अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद जेल में फांसी दी गई, फैजाबाद जेल में फांसी दी गई, ठीक है। और इनका ही नारा तो है क्या, राम प्रसाद बिस्मिल ने क्या कहा था, जल्दी बताओ। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, और देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। वक्त आने पर तुम्हें बता देंगे हम आसमां, अभी से हम क्या बताएं कि क्या हमारे दिल में है, है ना। तो 1927 में इन चार लोगों को फांसी दे दी गई थी। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि बताइए राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म कहां हुआ था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म कहां हुआ था, तो आप कहेंगे उत्तर प्रदेश शाहजहांपुर। कहां हुआ था? उत्तर प्रदेश शाहजहांपुर, ठीक है, उत्तर प्रदेश शाहजहांपुर। क्लियर मेरे बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं? तो यहां पर आंसर लगा देंगे गोरखपुर, आंसर लगा देंगे गोरखपुर। तो चलिए, और बाकी लोग को कहां भेज दिया गया था? अंडमान की काला पानी जेल या सेलुलर जेल भेज दिया गया था, है ना। चलिए आगे बढ़े, डन। अगला प्रश्न।
हिंदी आप आ, आज आपको पता चला हम हिंदी इंग्लिश दोनों एक साथ क्यों नहीं लाते हैं, क्योंकि हिंदी इंग्लिश साथ लाने से ऐसा हालत हो जाती है क्वेश्चन की। मैं पढ़ता हूं सुन लीजिएगा, मैं सिर्फ पढ़ता हूं और आप सुन लीजिएगा। कह रहा कथन कह रहा है, कथन क्या कह रहा है, कह रहा है रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दिया। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दिया क्योंकि वे असहयोग आंदोलन में भाग लेना चाहते थे। सही में ये तो कितना नन्ना मुन्ना प्रश्न है, ये तो इससे नन्ना मुन्ना प्रश्न क्या हो सकता है। हमको यह पता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा 13 अप्रैल 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, है ना, इसके लिए यही कारण था क्या, सर या नाइटहुड की उपाधि लौटाने का, सर या नाइटहुड की उपाधि लौटाने का, है कि नहीं। तो सर या नाइटहुड की उपाधि क्यों लौटा दी थी? आप कहेंगे सर रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर या नाइटहुड की उपाधि सिर्फ इसलिए लौटा दी थी क्योंकि जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था। ऐसा नहीं था कि वो असहयोग आंदोलन में भाग लेना चाहते थे। तो इसका आंसर ए तो सही है, आर गलत है। या ए सही है, आर गलत है, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाकी पीडीएफ मिलेगी तो देख लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह रहा 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, एक पूर्वार्ध होता है एक उत्तरार्ध होता है, यानी कि 18वीं शताब्दी यानी 1850, 1750 के बाद, 1750 के बाद, 1750 के बाद, ठीक है ना। कह रहा है 1750 के बाद कंपनी बहादुर की शानो शौकत का प्रतिनिधि किसको बना दिया गया? जमींदार को तो भूस्वामी बना दिया गया था, जमींदारों को तो जमीन का मालिक बना दिया गया था। बात समझ आ रही है, है ना। कोतवाल क्या था? नगरीय प्रशासन का अधिकारी था, नगरीय प्रशासन का अधिकारी था, नगरीय प्रशासन का अधिकारी बना दिया गया था। समझ में आ गया। तो शानो शौकत, कंपनी बहादुर की शानो शौकत है ना, स्थायी प्रतिनिधि दरोगा को कहा गया। किसको कहा गया? दारोगा को कहा गया। समझ में आया? किसको कहा गया? दारोगा को कहा गया। क्लियर है? बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, भारतीय रेलवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? 2023 तक भारत सरकार ने कहा है कि हम लोग 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे, बिल्कुल सही बताया। और दूसरा, दूसरा देखते हैं, है ना, 2030 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन नेटवर्क प्राप्त कर लेंगे, यह भी सही है।
दोनों ही सही है। बात समझ आ रही? दोनों ही सही है। भारतीय रेलवे ने साफ साफ कहा था 2000, रेलवे मंत्रालय की बात की जाए है ना, तो रेलवे मंत्रालय ने कहा 2030 तक भारतीय रेलवे अपने आप को पूरी तरीके से ग्रीन एनर्जी से संचालित करने वाला देश में शामिल हो जाएगा। बिल्कुल सही था, है ना। और आप देखेंगे, आप देखेंगे जो नीति आयोग की विजन 2024 था, नीति आयोग का जो विजन 2024 था, उस विजन 2024 में ये दोनों पॉइंट आपके शामिल किए गए हैं। तो विजन 2024 रेल क्षमता निर्माण को, है ना, और मजबूत बनाने के लिए शामिल किया गया था। बात समझ में आ रही है? और एक और बात, इसी विजन 2024 के तहत ही जैसे एक जिला एक उत्पाद योजना शुरू की गई ना, वैसे एक स्टेशन एक उत्पाद योजना शुरू की गई। एक स्टेशन एक उत्पाद योजना, ठीक है। तो इसका आंसर होगा बोथ करेक्ट सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। संस्कृति के चार अध्याय किसकी है? तो संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर की है। और संस्कृति के चार अध्याय पूछा गया है तो रश्मि रथी भी पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है। अगर रामधारी सिंह दिनकर की संस्कृति के चार अध्याय पूछ सकता है तो वो आपसे रश्मि रथी भी पूछ सकता है, कुरुक्षेत्र भी पूछ सकता है, रेणुका भी पूछ सकता है, रेणुका, हुंकार, है ना, कुरुक्षेत्र, ये सब आपकी किसकी हैं? तो आप कहेंगे ये सब सर जी रामधारी सिंह दिनकर की है। मैथिली शरण गुप्त की बहुत इंपॉर्टेंट है साकेत, बहुत आती है पेपर में। और जयशंकर प्रसाद की तो पता ही, कंकाल, तितली, कंकाल, तितली, आंसू, लहर, झरना, झरना, कामायनी और अधूरा उपन्यास इरावती। अधूरा उपन्यास कौन सा है? इरावती। ठीक है, अगला मैसूरवार, मराठावार और कह रहा है अफगान युद्ध। अब इसको मिलाने के लिए कह रहा है, इसको मिलाने के लिए कह रहा है कि है ना, जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध है उसको मिलाइए और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध और द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध मिलाइए। तो आपसे यह क्वेश्चन भी पूछा गया है और आपसे ऐसे ही पूछा जा सकता है कि बताइए कौन से युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई, है ना। आपसे कह दिया जाएगा बताइए श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे में हुई थी, तो किस संधि मतलब किसके तहत हुई थी, किस युद्ध के बाद हुई थी। बात समझ में आ रही है। पुरंदर की संधि कब हुई थी, किसके किसके बीच हुई थी। क्लियर, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो आप हम यहां पर लिख दे रहे हैं, उसको नहीं लिख, समझ में आ रहा तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध।
द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से सत्रह देखिएगा, पहला आंग्ल और दूसरा आंग्ल, ये दोनों आंग्ल मैसूर युद्ध हैदर अली ने लड़े हैं, ठीक है ना। और बाकी के जो तीसरा और चौथा है वो टीपू सुल्तान ने लड़े हैं। दूसरा आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध 50 से चौवन के बीच में चलेगा। दूसरा आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, आपने कर्नाटक का युद्ध देखा है ना, कर्नाटक का युद्ध, बस यही कर्नाटक युद्ध तो आपको याद करने थे, 1750 से सत्रह सौ चौवन। तो कर्नाटक वॉर हमने आपको पढ़ाया भी है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। तो बस इसी में मिला देते हैं। आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी चौरासी का ही लिखा हो, ए का टू, और ए का टू सिर्फ आपको एक में मिलेगा यहां वाले में, बस बाकी कर लीजिएगा। अगला कह रहा है इसको मिलाइए, करजन वाइली की हत्या कब की गई थी, खुदीराम बोस को मृत्युदंड कब दिया गया, फिर इसको मिलाना है क्या क्या कैसा कैसा है। ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए, समझ रहे हो, ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं करजन वाली की हत्या। करजन वाली की हत्या कब हुई थी? तो आप कहेंगे 1909 में। करजन वाली की हत्या कब हुई थी? तो आप कहेंगे सर 1909 में। आपको याद करना पड़ेगा मुजफ्फरपुर जो बम कांड हुआ था उन सब के बारे में आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। दिखने रहा बेटा, दिखेगा दिखेगा। खुदीराम बोस को कब दंड दिया गया था? खुदीराम बोस को कब मृत्युदंड दिया गया था सबसे कम उम्र में? तो आप कहेंगे सर 1908 में, 1908 में, ठीक है ना। खुदीराम बोस, फिर करजन वाली की हत्या। बाल गंगाधर तिलक ने केसरी पत्रिका और मराठा पत्रिका निकाली थी। केसरी पत्रिका मराठी भाषा में, मराठा पत्रिका अंग्रेजी भाषा में निकाली थी। तो केसरी पत्रिका कब निकाली गई थी? आप कहेंगे अठारह सौ इक्यासी में। इसके बाद अबुल कलाम आजाद के द्वारा अल हिलाल पत्रिका निकाली गई, जिसको बंद कर दिया गया। फिर उन्होंने अल बिलाल नाम की पत्रिका निकाली। तो अल हिलाल कब निकाली गई? 1912। अब मिला लेना है हम लोगों को, तो सबसे पहले क्या हो जाएगा? अठारह सौ इक्यासी, यानी कि तीसरा स्टेटमेंट सबसे पहले आएगा। तीसरे के बाद क्या आ जाएगा? तीसरे के बाद आ जाएगा दूसरा, तीसरे के बाद आ जाएगा दूसरा, यानी ए इसका सबसे सही आंसर है, ठीक है। और याद रखना है कि केसरी और मराठा, केसरी पत्रिका मराठी भाषा में थी और मराठा पत्रिका जो थी वो अंग्रेजी भाषा में थी। केसरी पत्रिका मराठी भाषा में और मराठा पत्रिका किसमें थी? अंग्रेजी भाषा में। और दोनों किसकी हैं? बाल गंगाधर तिलक की। दोनों किसकी हैं? बाल गंगाधर तिलक की। एक और क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि बाल गंगाधर तिलक, है ना, ने महाराष्ट्र में दो उत्सव मनाने की शुरुआत करी। कौन कौन से दो उत्सव थे? एक था आपका शिवाजी उत्सव, एक क्या था आपका शिवाजी उत्सव, और एक था आपका गणेश उत्सव। तो शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव याद रखिएगा, शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव मनाने की शुरुआत किसने की थी? तो आप कहेंगे बाल गंगाधर तिलक ने महाराष्ट्र में की थी। लाइक का बटन दबा देंगे सभी लोग।
क्योंकि बहुत देर से सभी लोग ज्यादा हैं लेकिन लाइक नहीं कर रहे हैं, लाइक का बटन दबा देंगे, है ना। आगे, हाँ कॉमनवेल्थ, हाँ बेटा न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ एनी बेसेंट की है। न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ, न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ किसकी है? तो आप कहेंगे एनी बेसेंट की है, सही है। न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ किसकी है? तो आप कहेंगे एनी बेसेंट की है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कुल कितना प्रतिशत व्यय होता था, है ना। तो देखिएगा इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है आपका, इसका राइट आंसर है बावन परसेंट। इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है बावन परसेंट, ठीक है ना। लेकिन जो पुरानी वाली विपिन चंद्रा किताब है, जो पुरानी वाली विपिन चंद्रा की किताब है, है ना, उसमें पेज नंबर एक सौ छप्पन देखिएगा, जो पुरानी है पेज नंबर एक सौ छप्पन देखिएगा, उसमें बताया गया है चालीस परसेंट। इसलिए आयोग ने भी इसका उत्तर क्या मान लिया, चालीस परसेंट। वरना जब हमने इसकी आंसर की बताई थी तो हमने बावन परसेंट बताया था, बावन नहीं मिल रहा था तो हमने उसको पचास या पचपन के बीच में कहा था कि या तो ये सही करेगा या तो ये सही करेगा, और आयोग ने उत्तर दिया तो चालीस परसेंट मान लिया। आंसर सही इसका बावन परसेंट है, ठीक है। भारत की, अब देखिए यानी कि इतिहास के कितने प्रश्न आए थे, अब यहां से ज्योग्राफी शुरू हुई है तो यहां पे नोट कर लेते हैं हम लोग, यहां पे हम लोग नोट कर लेते हैं कि इतिहास से कितने प्रश्न आए थे, तो आप कहेंगे इतिहास के आए थे बीस प्रश्न। इतिहास के प्रश्नों की संख्या कितनी है, तो आप कहेंगे सर जी बीस प्रश्न है। अब शुरू होता है भूगोल। अब क्या शुरू होता है? भूगोल शुरू होता है। चलिए, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील। अब एक बार हम सबका नाम लेंगे, सभी लोग अटेंडेंस लगाएंगे। लाइक का बटन नहीं दबाए हैं तो विनम्र निवेदन है आप सभी से, लाइक का बटन दबा देंगे, शेयर और धमाकेदार करेंगे। कम से कम आर ओ I R O के लिए, समीक्षा अधिकारी के लिए SSG GURUKUL की एक बड़ी पहचान है, उसको और बड़े लेवल पे ले जाएंगे। उत्तर प्रदेश का एग्जाम मतलब SSG GURUKUL, इस कामयाबी तक आपको लेकर जाना है, इस कामयाबी तक आपको लेकर जाना है मेरे बच्चों, ठीक है। और ये आप ही लेके जा सकते हैं, और अगर नहीं लेके जा सकते हैं तो बता दीजिए, तो कोई बात नहीं है ना। तो सभी लोग प्रेजेंटी हासिल करेंगे। विकास गुप्ता, अंजू यादव, भारती चौहान, रेणु शर्मा, मानसी भनौरिया, विजय यादव, अनुराग पांडे, दिव्यांश सतीश, आकाश, महाकाल पंडित, श्रद्धा, अनुज विकास, है ना, पुष्पेंद्र, है ना, अंशिका, अनामिका, राहुल, है ना, बहुत सारे लोग हैं। और तेज, और तेज, और चैट तेज चलाओ।
ये बात हंड्रेड परसेंट सही है सर, आप बहुत मेहनत करते हैं। Ruchi Chauhan thank you, Indian army, Zeba Parveen, Preeti Singh. और तेज चैट चलाओ, और तेज चैट चलाओ, और तेज, और तेज। मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कितना चैट रेट आता है एक सेकंड में। मैं सिर्फ एक सेकंड, एक मैं देखना चाहता हूँ एक सेकंड में कितना चैट रेट आता है। बहुत सारे विद्यार्थी, और दिल उड़ाते रहना, दिल उड़ाते हैं तो अलग से खुशी मिलती है। अच्छा मैं आ, क्या नाम है बेटा, चैट चलाओ और चलाओ सभी लोग। रोहित, रोहित, यश, दीपेंद्र, ओके। और तेज, और तेज, और तेज। अभी, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी 412 है चैट रेट। एक सेकंड में 412 लोगों ने सिर्फ चैट की है, एक सेकंड में 412। मैं चाहता हूं 4012 हो ये। चलिए, हाँ ऐसे चैट, दिल उड़ाते रहो, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच. दिल उड़ाते रहो, मेरा दिल उड़ता रहेगा, है ना। चलिए अब यानी इतिहास बेटा तुम्हारे लिए तो जान भी हाजिर है, मैं मरता हूं आप लोगों के लिए, और आप लोग हैं कि सपोर्ट नहीं करते, मजा नहीं आएगी ना ऐसे। हाँ, भारत की सबसे बड़े मीठे पानी की झील देखिएगा, कोलेरू जो है वो आंध्र प्रदेश में है। कोलेरू क्या है? आंध्र प्रदेश में है। और ये क्या है आपकी? मीठे पानी की झील है। ये क्या है आपकी? मीठे पानी की झील है, है ना। कोलेरू आपकी आंध्र प्रदेश में। पुलीकट जो झील है, जो पुलीकट है ना, वो भी आपका आंध्र प्रदेश में है, लेकिन उसका 20% के आसपास हिस्सा जो है वो तमिलनाडु पे भी टच करता है। समझ में आ गया? अच्छा, आंध्र प्रदेश में ही श्रीहरिकोटा है। आंध्र प्रदेश में क्या है? श्रीहरिकोटा है। और श्रीहरिकोटा आपका पुलिकट झील के पास स्थित है। इसी को कहते हैं शार सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, है कि नहीं? नल सरोवर आपका एक आर्द्र भूमि है। नल सरोवर आपकी क्या है मेरे बच्चों? आर्द्र भूमि है। और ये आर्द्र भूमि कहाँ की है? तो आप कहेंगे गुजरात। भारत को सर्वाधिक नमक कहां से प्राप्त होता है? समझिएगा, भारत को सर्वाधिक नमक कहां से प्राप्त होता है? सर्वाधिक नमक कहां से प्राप्त होता है? तो आप कहेंगे सांभर झील से। बुलर झील भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है बच्चे, एक बार समझिएगा, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और ये झेलम नदी पर निर्मित एक गोखुर झील है। गोखुर समझते हो कि जिसे नदी ऐसे बह रही है, मेरा प्यारे बच्चों समझिएगा, नदी ऐसे बह रही है, जस्ट इमेजिन नदी ऐसे बह रही है। फिर क्या हुआ कि अचानक से यहां पर गाद जमा हो गया। क्या जमा हो गया? गाद जमा हो गया, ठीक है, समझिएगा, यहां पर क्या हो गया आपका गाद जमा हो गया। अब ये नदी ने अपना रास्ता बदल लिया और नदी क्या कर गई, ऐसे करके चली गई। नदी क्या करके चली गई, ऐसे चली गई। बात समझ आ रही है? और अब नदी यहां से नहीं बह रही है। कुछ समय के बाद क्या हुआ, कुछ समय के बाद, कुछ समय के बाद क्या हुआ मेरे प्यारे भाइयों, कुछ समय के बाद यह हुआ कि नदी ने अपना ये रास्ता छोड़ दिया। अब नदी ऐसे करके नीचे निकल गई। अब ये पानी ऐसे चला गया और ये करके जो ये है ना, अब ये पानी भरा रह गया। अब ये जो पानी ये भरा रह गया ना, ये नदी थी, इस नदी से जा रहा था, लेकिन अब ये पानी छूट गया है। तो ये झील कैसी झील हो गई? तो आप कहेंगे गोखुर झील हो गई।
गोखुर क्यों कहते हैं? गाय के खुर जैसा होता है ना, गाय के नाखूनों जैसी होती है, है ना। तो झेलम नदी से निर्मित यह गोखुर झील है और जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, है ना। याद रखिएगा, झेलम निर्मित एक गोखुर झील है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। और ये जो कोलेरू है ना, ये कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा पर स्थित झील है। कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा पर स्थित झील है। कौन सी? कोलेरू झील। समझ में आ गया। और अगर आपसे पूछा जाता कि एशिया की सबसे बड़ी या भारत की सबसे बड़ी खारे पानी झील कौन सी है, जिसको लैंगून का सबसे बड़ा उदाहरण माना जाता है, तो चिल्का हो जाता। अगला, तमरिया जनजाति कहां पर है? तामरिया हिलाते हिलाते हिलाते, चलो बताओ तमरिया कहां की है? जहां का प्रसिद्ध नृत्य है सर, आ, सरहुल। बताएंगे जल्दी से, सरहुल कहां का प्रसिद्ध नृत्य है? बताइए, सरहुल कहां का प्रसिद्ध नृत्य है? पलामू कहां पर है, है ना? दलमा कहां पर है? बताइए जल्दी से, पलामू कहां पर है, दलमा कहां पर है? बस यही इसका उत्तर लगा देना है। तामरिया वहीं तो मिलेगी, वहीं तो मिलेगी। बहुत बढ़िया, सभी लोग के आंसर आ चुका है। अच्छा, ये तमरिया क्यों प्रसिद्ध है? देखिएगा, ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि सर ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया, ये वो जनजाति थी, ये वो पिछड़ी जाति थी, ये वो क्या थी, एक पिछड़ी जाति थी, है ना, जिसको ये एक पिछड़ी जाति थी जिसको सरकार ने क्या किया, अनुसूचित जनजाति में शामिल कर दिया। बात समझ आ रही है? ये पहले ओबीसी में आती थी, लेकिन इसको 2014 में इसको अनुसूचित जनजाति का दर्जा दे दिया गया, अनुसूचित जनजाति का दर्जा दे दिया गया, एसटी कैटेगरी में शामिल कर दिया गया था, इसलिए ये क्वेश्चन अनिवार्य हो गया था। तो आपका आंसर क्या लगा देना है? झारखंड इसका सही आंसर है। हाँ बिल्कुल सही है, आप लोग का आंसर झारखंड आ भी गया है, झारखंड बिल्कुल सही है। अगर इसी में देख आपने सुना होगा झारखंड के प्रसिद्ध है ना बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा है ना, तो आपसे ये भी पूछ सकता है मुंडा जनजाति कहाँ रहती है, बिरहोर जनजाति कहाँ रहती है, है ना, मुंडा जनजाति पूछ सकता है, मुंडा जनजाति है ना, कि मुंडा जनजाति कहाँ रहती है, बिरहोर जनजाति कहाँ रहती है, है ना, ओरवा जनजाति कहाँ पर रहती है, ओरवा जनजाति कहाँ रहती है। तो आप क्या बता देंगे? आप बता देंगे झारखंड में। खरिया लिख सकते हो, पहाड़िया लिख सकते हो, खरिया, खरिया जनजाति या पहाड़िया जनजाति, पहाड़िया जनजाति, है ना, इन सब का आंसर क्या लगाना है आपको? झारखंड लगाना है। अगला करा गरम झरने, गरम पानी के झरने, गरम पानी के झरने करा कौन सा सुमेलित नहीं है? हिमाचल प्रदेश में मणिकर्ण है, उड़ीसा में तप्ता पानी, गुजरात में नारायणी, महाराष्ट्र में वज्रेश्वरी। तो क्या हो जाएगा सुनेंगे हम लोग, ये सही मिला है, ये सही मिला है, ये सही मिला है, है ना, और जो नारायणी है वो आपका राजस्थान में है।
राजस्थान में है। याद रखिए नारायणी कहां पर है? राजस्थान में। तो कौन सा सुमेलित नहीं था? तो आप कहेंगे गुजरात सुमेलित नहीं था। अगला कह रहा कौन सी मिट्टी कहां पर पाई जाती है? हमको पता है उत्तर प्रदेश में, है ना। उत्तर भारत की बात की जाए, उत्तर भारत, तो उत्तर भारत के विशाल मैदान में जो 24% आपको मिट्टी मिलेगी वो जलोढ़ मिलेगी। वो क्या मिलेगी? जलोढ़ मिलेगी, है ना। तो उत्तर प्रदेश, तो अलूवियल सॉइल क्या है? गंगा यमुना का दोआब का मैदान है। तो ए का टू लगा दो, और जब ए का टू लगाओगे तो सिर्फ एक ही आंसर आपको फटाक से मिलेगा। जब ए का टू लगाओगे ना मेरे प्यारे भाई, तो आपको सिर्फ एक ही आंसर मिलेगा, वो हो जाएगा बी, और बाकी आप कर लेंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। यानी कि आपको मिलान करने वाले में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मिलान करने में बस आपको एक पकड़ना पड़ेगा बढ़िया सा, और आपका उत्तर आ जाएगा। अगला, है ना, अगला कह रहा है, ये देखिए, ये वीआईपी क्वेश्चन है, ये वीआईपी क्वेश्चन है, ये है वीआईपी प्रश्न। ये वो प्रश्न है जिसको सिर्फ और सिर्फ 0.1% लोग ही अटेम्प्ट करते हैं, है ना, और वो भी तुक्का लगाकर, वो भी तुक्का लगाकर। सही हुआ तो ठीक है, वरना जयराम जी की, वरना इन प्रश्नों के उत्तर आप आसानी से नहीं दे सकते हैं, है ना। इन प्रश्नों के उत्तर आप आसानी से नहीं दे सकते हैं, या, या फिर आपने क्या किया हो, है ना, एग्रीकल्चर से आपने पीएचडी कर रखी हो। बात समझ में आ रही है? अच्छा, तो आप देखिएगा जो राम तिल है ना, राम तिल, राम तिल, राम तिल जो है बेटा वो तीन जगह, अब नाइजर लिखा है इसका मतलब नाइजर नहीं है, राम तिल इसे तेल, तेल प्राप्त होता है। ये राम तिल जो है वो नेपाल में मिलेगा, भारत में मिलेगा और आदिस अबाबा मतलब इथोपिया में मिलेगा। समझ में आ गया? तो इथोपिया, नेपाल और भारत में ही सबसे ज्यादा मात्रा में रामतिल उगाया जाता है। नाइजर बीज है, नाइजर क्या है मेरे बच्चे? ये बीज है। अब कह रहा है कि इस, ये इसमें किसका स्रोत होता है, और कह दिया जाए ये किसका स्रोत है, अब ये किसका स्रोत होगा? बीज है तो ये प्रोटीन का स्रोत होगा, है ना। लिनोलिक, लिनोलिक एसिड का स्रोत होगा, लिनोलिक अम्ल का स्रोत होगा। इसका मतलब क्या है? वसा का, वसा का स्रोत होगा। अब इसका उत्तर क्या लगाएंगे? कह रहा है पार्ले जी ने बताया सर 27% लगा दीजिए, मेरे हिसाब से 27 से 36 लगा दीजिए। और बताइए, आकाश ने कहा है 37 से 47 लगा दीजिए। कुछ लोगों ने कहा सर 17 से 26 लगा दीजिए। देखिए अब कह रहा हूं ना, मैं कह तो रहा हूं कि आप ऐसे नहीं लगा सकते। देखिएगा आपको याद करना पड़ता है, देखना आपको याद करना पड़ता है। जैसे प्रो, जैसे मैं आपको कह दूं, जैसे मैं आपसे कह दूं मूंगफली, इसको याद कैसे किया जाता है? मूंगफली, तो मूंगफली किसका स्रोत है? तो आप कहेंगे एक तो तेल का स्रोत है और दूसरा प्रोटीन का स्रोत है। एक तो तेल का स्रोत है और दूसरा किसका स्रोत है? प्रोटीन का स्रोत है। समझिएगा, समझना मेरे प्यारे बच्चे। अब बताओ, ये बताइए, अब कभी-कभी आपसे ऐसे पूछता ना कि सोयाबीन में कितना परसेंट प्रोटीन होता है, तो सोयाबीन में कितना होता है? तो आप कहते हैं सर 42%।
लेकिन मूंगफली जो प्रोटीन का स्रोत है इसमें कितना होता है? तो आप कहेंगे एक चौथाई, इसका मतलब क्या है? पच्चीस परसेंट। बस ऐसे ही इसको याद किया जाता है कि भारत में, है ना, सरसों के अलावा जितने भी तिल होते हैं उनसे सिर्फ एक तिहाई तेल प्राप्त कर सकते हैं, एक तिहाई तेल प्राप्त कर सकते हैं, एक तिहाई से कम नहीं, एक तिहाई और एक तिहाई से ऊपर। तो एक तिहाई से ऊपर अगर हमें जाना पड़ेगा तो यहां पे सत्ताईस लिखा हुआ है, इसलिए गलत हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर होगा सैंतीस से सैंतालीस, इसका आंसर सैंतीस से सैंतालीस होगा। समझ में आया? अच्छा, लाइक का बटन दबाते रहेंगे, अगर आपके अंगूठे सही सलामत हैं तो कृपया करके दबा दें। ये फसल चक्र से नॉर्मल सा प्रश्न है। फसल चक्र है ना, भूमि की उर्वरता को बनाए रखने के लिए, भूमि की, भूमि की उर्वरता को, भूमि की उर्वरता को बनाए रखने के लिए, भूमि की उर्वरता को बनाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए हम लोग क्या अपनाते हैं? आप कहेंगे सर फसल चक्र अपनाते हैं। ये फसल चक्र क्या होता है? जैसे एक बार आपने गहरी जड़ वाली फसल उगाई है तो दूसरी बार आप उथली जल वाली फसल उगाओ। एक बार आपने ज्यादा पानी वाली फसल उगाई है तो एक बार आप कम पानी वाली फसल उगाओ। बात समझ आ रही है? तो एक बार अगर आपने मतलब कि एक बार हाई और एक बार लो, एक बार हाई एक बार लो, जैसे एक बार आपने है ना फलीदार फसल उगाई है, फलीदार फसल उगाई है तो एक बार बिना फली वाली फसल उगाओ। बात समझ आ रही है? इस प्रकार से आपको फसल चक्र अपनाना है। जैसे पढ़ लेते हैं, गहरी जड़ वालों फसलों के बाद उथली जल वाली फसलें उगानी चाहिए, सही है। फसल, फलीदार फसलों के बाद बिना फसली फलीदार उड़ाओ, ये भी सही है, एक भी सही है और दो भी सही है। इसका हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। अगला कह रहा है काल क्रम के अनुसार लगाओ, ये भी वीआईपी प्रश्न है। जो जो मैं वीआईपी लिख दूं, जहां जहां मैं वीआईपी लिख दूं, समझ जाइएगा उस प्रश्न को करने में लोगों की हवा टाइट हुई होगी, है ना। सत्तर परसेंट लोगों का यह क्वेश्चन ड्रॉप होगा, सत्तर परसेंट लोगों का यह क्वेश्चन ड्रॉप होगा, क्योंकि हम लोग याद करते हैं क्या, भारत में पहले सूती मिल का कारखाना, भारत में पहली सूती मिल का कारखाना, सूती मिल का का कारखाना कारखाना कलकत्ता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था, कलकत्ता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था। हाँ कि ना? हम लोग को हंड्रेड परसेंट पता है। यहां पर याद कैसे करते हैं, जैसे जूट मिल रिसरा में खोला गया, ठीक है। चीनी उद्योग, चीनी उद्योग सबसे पहले उन्नीस सौ दो में है ना प्रतापपुर देवरिया में खोला गया था, प्रतापपुर देवरिया में खोला गया था।
प्रतापपुर देवरिया में खोला गया था। अब हमको अगर कोई दो पता होगा तभी आप कर पाओगे, समझना। अगर हमको कोई दो पता होगा तभी हम लोग कर पाएंगे, अदरवाइज हम लोग कर ही नहीं पाएंगे। समझ में आ गया। अब कह रहा है कलकत्ता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया, लेकिन यहां कह रहा बंबई में पहला कपड़ा मिल, नहीं 1818 के बाद ही की बात है, 1818 के बाद की बात है। इसमें से कोई दो पता होना चाहिए आपको। जैसे रिसरा में प्रथम जूट मिल खोली गई थी 1855 में, है ना। और बंबई में पहला कवास जी डाबर ने, किसने? कवास जी डाबर ने भारत में बंबई में पहला कपड़ा मिल खोला था अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में। ये आ गया 1902। और भारत में स्टील का पहला, है ना, जो कारखाना था वो खोला गया था पश्चिम बंगाल के कुल्टी में, पश्चिम बंगाल के कुल्टी में, हाँ कि ना, इसको ने खोला था। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा स्टील उत्पादन अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर। अब मिला लीजिए, तो सबसे पहले क्या आएगा? बंबई में प्रथम कपड़ा मिल, यानी चार से स्टार्ट होगा और आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, ये सिर्फ हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं, ये सिर्फ हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन दोबारा देखना प्लीज, छब्बीसवां। गहरी जड़ वाली फसलों के बाद उसी तरह की फसलें उगानी चाहिए। अच्छा, सॉरी सॉरी सॉरी, हम उसी, ये उसी लिखा है ना, हम उथली सोच लिए थे, उथली, ये उसी लिखा गया, तो ये पहला गलत हो गया और दूसरा सही हो गया। कोई बात नहीं बेटा, ओनली टू, ठीक है, उसी तरह लिखा है ना, हमने सोचा उथली लिखा है। मैंने बोला है गहरी जड़ वालों के बाद उथली, फलीदार के बाद बिना फल वाली, अधिक जल लेने के बाद कम जल वाली, ऐसे हम लोग फसल उगाते हैं, उसी को फसल चक्र कहते हैं। आ, खनिज और इसको मिलाना है, खनिज और इसको मिलाना है, किस खनिज का प्रयोग किसमें किया जाता है, ये आपका ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये आपका लिखा हुआ है, आप मिलाइए, देखते हैं। चूना पत्थर का प्रयोग हम लोग सीमेंट में करते हैं, सही है। कॉपर तांबे का प्रयोग बिजली के सामान में सबसे ज्यादा करते हैं, ये भी सही लिखा हुआ है। एल्युमिनियम का प्रयोग हवाई जहाज के निर्माण में करते हैं, ये भी सही लिखा हुआ है। और मैग्नीज स्टील, ये भी सही लिखा हुआ है। यानी भैया ये तो पहले से ही मिला हुआ है, वन टू थ्री फोर, इसमें कौन सी बड़ी बात थी, है ना, ये तो पहले से मिला हुआ है, वन टू थ्री फोर, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला अगला प्रश्न अब आप करिए। लाइक का बटन दबा देंगे, चुप्पे चुप्पे जितने विद्यार्थी देख रहे हैं वो, वो सभी विद्यार्थी और जो भी टीचर गण या फिर जो भी कहीं पर पढ़ते वढ़ते होंगे, हाँ, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर आप कहीं से सीखेंगे ही तो सीख कर ही तो पढ़ाएंगे या पढ़ेंगे या कुछ भी करेंगे।
कोई बात नहीं, लाइक करके अपना काम करिए, कर दीजिए, है ना। मैं जान रहा हूं यहाँ पे 1500 बच्चे देख रहे हैं, डेढ़ हजार दो हजार चल रहे, बैचिंग चल रही है, लेकिन लाइक सब नहीं कर रहे हैं, है ना। चलिए, जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? भारत अपने सबसे ज्यादा ऊर्जा प्राप्त करता है कोयले से। हम लोग को पता है भारत सबसे ज्यादा जो ऊर्जा प्राप्त करता है किससे प्राप्त करता है? कोयले से, 50% से भी ज्यादा। बात समझ आ रही है? कोयले के बाद सौर ऊर्जा, फिर पवन ऊर्जा, ठीक है ना। कोयले के बाद किसकी यूज करता है? कोयला यूज करता है, और कोयले के बाद आपका सोलर एनर्जी यूज करता है, सौर ऊर्जा, और इसके बाद आएगा आपका पवन ऊर्जा। और अगर आपसे पूछा जाता कि नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों में योगदान कितना है तो 26.5%, जिसमें सबसे ज्यादा किसका योगदान है? आप कहेंगे पवन ऊर्जा का। समझ में आ गया? आगे तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा। एक क्वेश्चन पूछता हूं, बताइएगा, सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है? सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है? जल्दी बताओ, सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है और कौन सी प्रक्रिया से सूर्य को ऊर्जा प्राप्त होती है? जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर उत्तर कुंजी में ए माना गया था बेटा। चलो कोई बात नहीं, जो हम बता रहे हैं उसको पढ़ लो, ठीक है। हाँ चलो करो जल्दी से। हाइड्रोजन और हीलियम बिल्कुल सही है। आंसर क्या है इसका? हाइड्रोजन। आंसर क्या है? हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन का आविष्कार किसने किया था? आप कहेंगे कैवेंडिश ने किया था। हाइड्रोजन का आविष्कार किसने किया था? आप कहेंगे कैवेंडिश ने किया था, ठीक है। और हाइड्रोजन को हम लोग क्या कहते हैं? फ्यूचर फ्यूल। हाइड्रोजन को हम लोग क्या कहते हैं? फ्यूचर फ्यूल कहते हैं, भविष्य का ईंधन कहते हैं, ठीक है। और प्रक्रिया क्या कहलाती है? आप कहेंगे नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र, कौन सा लौह इस्पात संयंत्र किसी नदी के किनारे स्थित नहीं है? सर आपके साथ स्टडी में मन लगता है, मैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट होते हुए भी जीएस से प्यार हो गया। थैंक यू भैया, सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए, तुम्हें तो बहुत बहुत धन्यवाद। चलो बताओ, सबसे पहले याद रखिएगा दूसरी पंचवर्षीय योजना, सबसे पहले बात याद कर लीजिए, जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है, आप लेवल देखिए, लेवल, आप लेवल देखिए, सिर्फ क्वेश्चन का लेवल है ना। पढ़ा तो बहुत सारे लोग रहे, कोई पाँच सौ रुपये में पढ़ा देगा, कोई हजार रुपये में पढ़ा देगा, कोई दस हजार में पढ़ाएगा, कोई बीस हजार में पढ़ाएगा। कितने में भी पढ़ो, क्वेश्चन का लेवल, कोचिंग का लेवल, टीचर का लेवल, जो तुम्हारा ख्याल रख सके उसी पर आधारित लेवल से बैच लीजिएगा, ठीक है ना। समझ में आ गया? बस इतना कहना चाहूंगा, ठीक है ना। जिसकी खुद की पैंट संभल ना रही हो और वो दूसरों को बेल्ट लगाता घूम रहा हो तो क्या ही मजा है। हाँ, दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत देखिए तीन तीन स्टील प्लांट खोले गए थे। कौन कौन से, आप सूत्र याद कर सकते हैं, बार, राग और डैब, ये याद कर लो। इससे क्या होगा, इससे आपको याद हो जाएगा। बी से क्या है, भिलाई, और आर से क्या है, रूस। तो भिलाई किसके सहयोग से खोला गया था, आप कहेंगे रूस। रा से है राउरकेला, राउरकेला, और जी से क्या है, जर्मनी, जर्मनी के सहयोग से खोला गया था, है ना। और तीसरा डी से है दुर्गापुर और बी से है ब्रिटेन। अब देखिएगा, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत ये तीन स्टील प्लांट खोले गए, लेकिन जो तीसरी पंचवर्षीय योजना है, तीसरी, उसके तहत खोला गया था बोकारो। और बोकारो स्टील प्लांट जो है, है ना, वो आपका रूस के सहयोग से खोला गया था। या भिलाई, देखो बी से बोकारो भी याद कर सकते हो और बी से भिलाई भी याद कर सकते हो, बात समझ आ रही है। और जो बोकारो है ये आपका किस नदी किनारे स्थित है, दामोदर। भद्रावती भद्रा नदी किनारे स्थित है। जमशेदपुर आप सभी लोग जानते हो स्वर्ण रेखा नदी किनारे स्थित है, स्वर्ण रेखा। तो आपका सिर्फ एक उत्तर आ जाएगा भिलाई, ठीक है ना। तो भिलाई किसी नदी के किनारे स्थित नहीं है, भिलाई जो है वो किसी भी नदी किनारे स्थित नहीं है, है ना। और कहां पर है, छत्तीसगढ़ में, ठीक है, okay <laughs> thank you very much. अगला अगला क्वेश्चन नंबर है इकतीस। करा तौकते, तौकते का मतलब होता है चिल्लाती हुई छिपकली। म्यांमार ने इसका नाम दिया था, इस चक्रवात का नाम दिया था चिल्लाती हुई छिपकली, चीखती हुई छिपकली, चीखती हुई छिपकली, ठीक है, चीखती हुई छिपकली इसने नाम दिया था, ठीक है, ठीक है, इसने नाम दिया था। यह है आपकी बंगाल की खाड़ी और यह है आपका अरब सागर, अरब सागर, ठीक है। हाँ, अभी जो विपजॉय आया है ना, विपरजॉय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके पेपर में आ सकता है, ठीक है। हाँ बताएंगे किसने क्या दिया था, जल्दी बताएंगे। तौकते बिल्कुल सही है, हाँ बिल्कुल सही। तौकते ने कहां पर तबाही मचाई थी? गुजरात में। अगर गुजरात में तबाही मचाई थी यानी कि कहां पर आया होगा, तो आप कहेंगे अरब सागर में आया होगा। जैसे महाराष्ट्र में तबाही मचाई थी निसर्ग ने, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में तबाही मचाई थी निसर्ग ने। महाराष्ट्र में किसने तबाही मचाई थी? आप कहेंगे निसर्ग ने। निसर्ग इंपॉर्टेंट बता रहा हूं, क्लियर है? हाँ। मेकान नाम का जो चक्रवात था उसने कहां तबाही मचाई थी? ओमान में, ओमान में, ठीक। चलिए, रबड़ के उत्पादन में थाईलैंड और फिर मलेशिया आगे है। रबड़ के उत्पादन में थाईलैंड और मलेशिया आगे है। रबड़ समझिएगा, रबड़ को कठोर करने के लिए उसमें सल्फर मिलाया जाता है, तब कहीं टायर वगैरह बनाए जाते हैं, तब कहीं क्या बनाए जाते हैं? टायर वगैरह बनाए जाते हैं। और इस प्रोसेस को कहते हैं वल्कनीकरण, इस प्रोसेस को कहते हैं वल्कनीकरण, ठीक है। यानी ए तो सही है। कहवा मंगोलिया गलत, मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर, उलान बटोर, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता जैसे मनसबदारी प्रणाली, सुनिएगा, मनसबदारी प्रणाली, बस सुनते रहना, मनसबदारी प्रणाली, बात समझ आ रही है? मनसब मतलब पद देना, group A, group B, group C की नौकरी, ग्रुप डी की नौकरी। तो मनसबदारी जो प्रणाली है वो कहां से ली गई है? तो आप कहेंगे मंगोलिया से ली गई है। और कहवा के उत्पादन में मंगोलिया आगे नहीं है, यही गलत हो जाएगा। कहवा, कहवा को कहते हैं फजेंडा, कहवा को कहते हैं फजेंडा, ठीक है। और इसके लिए ब्राजील सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ब्राजील में जो सबसे बड़ा मार्केट है कॉफी वाला, जिसको कहते हैं कॉफी मार्केट, वो है साओ पोलो। क्या है? साओ पोलो। और जो बंदरगाह है जहां से सबसे ज्यादा बेचा जाता है कॉफी ब्राजील में, वो है सेंटोस, इसलिए सेंटोस को कॉफी पोर्ट कहते हैं। भारत में कहवा बोर्ड या कॉफी बोर्ड का मुख्यालय आपका कहां पर है? तो आप कहेंगे बंगलौर। भारत में कॉफी बोर्ड का मुख्यालय क्या है? तो आप कहेंगे बेंगलौर, ठीक है। तो यहां पर गलत कौन सा हो जाएगा? तो आप कह देंगे ये वाला, बाकी ये आपके सही हो जाएंगे। निम्नलिखित में से विश्व में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चाइना, सबको पता है, ठीक है। अच्छा एक बात समझाता हूं, मछली कहां पाई जाती है? मछली कहां पाई जाती है?
कहां पाई जाती है? यानी मछली का जो ग्रांड बैंक है वो कहां बनता है, ठीक है ना। तो मछली का ग्रांड बैंक कहां बनता है? जैसे जहां पे गर्म जल धारा है, समझिएगा, जहां पर समुद्र की, जहां समुद्र की गर्म जल धारा और ठंडी जलधारा मिलती है, जहां समुद्र की गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा मिलती है वहीं पर आपका मछली का ग्रांड बैंक बनता है, क्योंकि वहां पर प्लैंकटन नाम की घास उगती है, प्लैंकटन नाम की घास उगती है और यही मछली का खाना होता है। यही मछली का क्या होता है? खाना होता है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किस देश में उसकी कुल ऊर्जा आवश्यकता का 99% जल विद्युत से प्राप्त होता है? अगर ये 99% पूछ रहा है तो उत्तर अलग है, अगर ये 100% पूछता तो उत्तर अलग हो जाता। समझ में आ गया? और अगर ये कहता सर्वाधिक, सर्वाधिक, ठीक है ना, सर्वाधिक जल विद्युत ऊर्जा, सर्वाधिक जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कौन करता है? सर्वाधिक जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कौन करता है, है ना, ऐसे पूछा जाता तो आपका आंसर चीन हो जाता। अगर ये 100% पूछता तो पराग्वे हो जाता। 99% पूछा है इसलिए नॉर्वे हो जाएगा। 99% पूछा है इसलिए नॉर्वे हो जाएगा। 100% पूछता तो पराग्वे हो जाता। ये क्वेश्चन छोड़ने लायक था, ये क्वेश्चन छोड़ने लायक था। ऐसे क्वेश्चनों को टीचर भी गूगल पे सर्च करके देखता है, या फिर आपने उस लेवल की पढ़ाई करी हो यूपीएससी वाली, लेकिन आप 99% 100% पूछता समझ में आ जाता। हाँ, डेनमार्क होता तो पवन ऊर्जा हो जाता। आगे, निम्नलिखित में से किस भूमि को वादे की भूमि कहते हैं? स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, ये सबको बताया गया है। स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, ये मिंडनाओ है। वादे की भूमि, land of promise, land of promise कहा जाता है आपका मिंडनाओ को। सुलावेसी से सुअर का चित्र प्राप्त होता है, सबसे प्राचीन सुअर का चित्र प्राप्त होता है, है ना, पाषाण काल का, पाषाण काल का सुअर का चित्र प्राप्त होता है। लाल रंग से बनाया गया है, लाल और गेरू रंग से बनाया गया है। सुअर का चित्र सुलावेसी से प्राप्त होता है, पाषाण काल का सबसे प्राचीन। क्यूबा की राजधानी क्या है? हवाना है। क्यूबा की राजधानी क्या है? हवाना है, हवाना है। इसको चीनी का कटोरा कहा जाता है, चीनी का कटोरा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चीनी का कटोरा कहा जाता है। जावा, जावा, जावा और सुमात्रा, ये दो दोनों इंडोनेशिया के आइलैंड हैं। ये दोनों आपके इंडोनेशिया के क्या है मेरे बच्चों? आइलैंड है। जावा में आपका था इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता। इंडोनेशिया की राजधानी जो जकार्ता थी वो कहां पर स्थित थी? आप कहेंगे है ना, जावा में स्थित थी। इसको इंडोनेशिया का हृदय भी कहते हैं, इसको इंडोनेशिया का हृदय भी कहते हैं, ठीक है ना। अब इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो आप कहेंगे नुसंतारा है।
अब इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो आप कहेंगे नुसंतारा है। और ये किस द्वीप पर बना ली है इसने? आप कहेंगे बोर्नियो द्वीप पर। अब बोर्नियो द्वीप पर क्या है? कुल तीन देशों का अधिकार है, कुल तीन देशों का अधिकार है बोर्नियो द्वीप पर, ठीक है। जैसे आपको पता है ब्रुनोई, ब्रुनोई तो ब्रुनोई जो है वो मल, तीन ओर से मलेशिया से घिरा हुआ है, तीन ओर से मलेशिया से घिरा हुआ है। जो ब्रुनोई है वो तीन ओर से क्या है? मलेशिया से घिरा हुआ है, ठीक है। अगला, किस इंडोनेशिया निम्नलिखित में से किस देश के साथ भूमि का साझा नहीं करता? मलेशिया तीन ओर से घेरे है जब ब्रुनोई को, तो ब्रुनोई हो जाएगा। अगला, कौन सा पोलिनेशिया द्वीप समूह का भाग नहीं है? पोलिनेशिया द्वीप समूह में जितने भी द्वीप पाए जाते हैं छोटे छोटे, उन सबको कहते हैं ग्रीन मणि, सॉरी हरित मणि कहते हैं, है ना, ग्रीन एमराल्ड, ग्रीन एमराल्ड, ठीक है ना। इसके लिए जब आप हमारी ज्योग्राफी में क्लास हमने पढ़ाई है आपको, जब हमने आपको ज्योग्राफी में क्लास पढ़ाई है ओशेनिया महाद्वीप, क्या पढ़ाई है? ओशेनिया। तो ओशेनिया में ही हमने आपको, है ना, पोलिनेशिया, पोलिनेशिया, माइक्रोनेशिया, है ना, ये सब हमने आपको उसी में पढ़ाए हैं। जब हमने आपको ओशेनिया पढ़ाया ना, तो उस ओशेनिया में ही आपको मैंने सब कुछ पढ़ाया है। तो इसमें से कौन सा द्वीप नहीं है, कौन सा द्वीप नहीं है? टोंगा, ताहिती, तुवालू और तिनियन। तो कौन सा नहीं है? तिनियन। बहुत बढ़िया, अधिकतर लोगों का आंसर आ भी चुका है, तिनियन, तिनियन, सब लोग का तिनियन आ रहा है, बहुत बढ़िया। डी, डी धर्मेंद्र का, ठीक है, सब लोग का आंसर है ना डी आ रहा है, तिनियन बिल्कुल सही है। और याद रखिएगा पोलिनेशिया के जो आइलैंड है, चाहे वो हवाई हो, चाहे वो सामोआ हो, चाहे वो टोंगा हो, तुवालू हो, ताहिती हो, इन सबको हम लोग ग्रीन एमराल्ड कहते हैं। बात समझ में आ रही है? हाँ। अच्छा, तिनियान कहाँ पर है? अगर तिनियान नहीं है तो तिनियान कहाँ पर है? तो आप कहेंगे सर पश्चिमी प्रशांत महासागर में है। तिनियान कहाँ पर है? पश्चिमी प्रशांत महासागर में, यानी कि आप कह सकते हैं हाँ मेरियाना द्वीप समूह का भाग है ये, ये आपका मेरियाना द्वीप समूह का भाग है, मेरियाना आइलैंड द्वीप समूह का भाग है। जो तिनियन है ये मेरियाना द्वीप समूह का भाग है, ना कि पोलिनेशियन। अगला, कौन सा सही नहीं है राजधानी? एंटीगुआ और बारबुडा की सेंट जॉन्स है, बिल्कुल सही है। डोमिनिका की सेंट डोमिको है, ये गलत हो गई। अल सल्वाडोर की सैन सल्वाडोर है, फिर बहामास की क्या है? नसाउ है। तो आपको बताना है डोमिनिका की कौन सी राजधानी है। जैसे बहामास की नसाउ है तो डोमिनिका की रुसाउ है। क्या है मेरे बच्चे? रुसाउ, रुसाउ। आपको वेस्ट इंडीजी देश याद करने पड़ेंगे सारे। अगला, उनकी राजधानी। अब है जनगणना से प्रश्न।
ठीक है, अब क्या है, जनगणना से प्रश्न है बेटा, आप पीडीएफ मिल जाएगी, रुक जाओ, एक साथ सबको मिल जाएगी, ठीक है, एक साथ। हमने बताना पीडीएफ देना क्यों बंद कर दिया था, क्योंकि हम लोग यहाँ पे पीडीएफ बना रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और बिना वाटर मार्क लगा के हम लोग दे देते थे या वाटर मार्क लगा के देते थे, तो लोग क्या कर रहे थे, उस वाटर मार्क को हटा दे रहे थे, अपना नाम नंबर लिख दे रहे थे, कोचिंग का नाम लिख दे रहे थे, और कहते देखिए हम लोग ऐसे एक्सप्लेन करके पढ़ाते हैं। तो कैसे बचा जाए उससे, बस उन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। हाँ, कह रहा 2011 की जनगणना के अनुसार, करो जल्दी से, क्या कह रहा है पढ़ेंगे। कह रहा 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति के संदर्भ में राज्यों का आरोही क्रम है। आरोही मतलब छोटे से बड़ा, है ना, आरोही क्रम मतलब छोटे से बड़ा, तो लगाइए जल्दी से, मतलब कम से ज्यादा की ओर लगाना है, कम से ज्यादा, कम से ज्यादा। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, बस यही चार देश दिए हुए हैं, यही चार राज्य दिए गए हैं। तो हमको पता है सबसे कम अरुणाचल प्रदेश में है, तो आरोही मतलब छोटे से बड़ा लगाना है, तो सबसे कम हमको पहले लगाना पड़ेगा, तो अरुणाचल प्रदेश हमने लगा लिया। या फिर अगर सबसे ज्यादा यहां पर पूछता तो मेघालय लगाते, अनुसूचित जनजाति है ना, तो सबसे ज्यादा एसटी कहां पर है, तो आप कहेंगे सर जी मेघालय में है, तो मेघालय लास्ट में कहां पर है, बस वही देख लो कहां पर मेघालय लास्ट में है। यहां पर है आपका मिजोरम, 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 मेघालय, बस यही इसका आंसर हो जाएगा डी। कुछ लोग बहुत दिमाग लगाते हैं, समझिएगा, कुछ लोग बहुत दिमाग लगाते हैं, वो सोचते हैं क्या, एलिमिनेट करते हैं भौकाल वाला। वो सोचते हैं देखो देखो मिजोरम, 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 लास्ट में मेघालय है, मतलब ये नहीं होगा। कुछ लोग ऐसे भी तुक्का लगाते हैं, ऐसा तुक्का उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में मत लगाइए, समझ रहे ना, ऐसा तुक्का लगाइए नहीं, ऐसा तुक्का गलत होता है कि ये नहीं है, ये नहीं, वो रीजनिंग थोड़ा सॉल्व कर रहे हो तुम। अगला, 2011 की जनगणना के अनुसार मलिन बस्तियों का प्रतिशत सबसे कम कहां पर था? मलिन बस्ती मतलब स्लम एरिया, तो मलिन बस्ती मतलब स्लम, स्लम एरिया, बताएंगे जल्दी से, जल्दी से। नहीं बेटा समझो, ये हमने जो बताया ना, ये हमने जो बताया है ये जनसंख्या में बताया है, ये हमने आपको जो बताया है वो जनसंख्या में बताया है, समझ में आ गया? प्रतिशत, प्रतिशत अलग हो जाता है, समझो बच्चों, प्रतिशत अलग हो जाएगा। प्रतिशत में सब, पूरी जनसंख्या में से सबसे ज्यादा एसटी की बात की जाए तो फिर आपका अरुणाचल प्रदेश नंबर पर आ जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, या फिर नागालैंड, फिर मिजोरम, ठीक है। एएम एनएम होता है, एएम एनएम होता है, है ना। तो अगर हम लोग, अगर हम लोग प्रतिशत के हिसाब से आंसर करते, है ना, प्रतिशत के हिसाब से आंसर करते तो सबसे कम से ज्यादा में, सबसे कम से ज्यादा में तो हम लोग का आंसर क्या हो जाता, सबसे परसेंटेज में करते तो मिजोरम, हाँ ए वाला आंसर। अगर परसेंटेज में करते तो बेटा ए होता ना, यहां पर परसेंटेज दिया ही नहीं है। अगर 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति के संदर्भ में निम्नलिखित राज्यों का आरोही क्रम क्या है, तो यहां पर अगर परसेंटेज के हिसाब से कहता कि जितनी जनसंख्या है उसमें से एसटी का परसेंटेज कितना ज्यादा है, तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम हो जाता और मिजोरम में सबसे ज्यादा हो जाता। समझ में आ गया? और जनसंख्या की बात कर रहा है ना यहाँ पे, तो अरुणाचल प्रदेश, फिर मिजोरम, फिर नागालैंड, लास्ट में मेघालय आएगा, है ना। तो यहां पर ये वाला आंसर हमने क्यों नहीं लगाया, क्योंकि परसेंटेज अलग से मेंशन नहीं है, और जब परसेंटेज अलग से मेंशन नहीं होता है तब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जनसंख्या के अकॉर्डिंग लगाएंगे, है ना। हाँ, कल बेटा लास्ट डे होगा इसका, कल क्या नाम है, कल बैच परचेज करने का लास्ट डे है, इसके बाद आप बैच परचेज नहीं कर सकते होंगे, है ना, कल ही लास्ट डे है इसका, ठीक है। तो यहां पर ये क्वेश्चन विवादास्पद में मत लीजिए, लेना तो ले लीजिए, वरना इसका आंसर डी बिल्कुल करेक्ट है। आगे क्वेश्चन 40, निम्नलिखित भारतीय नगरों में मलिन मलिन बस्ती के बारे में हम आपको बता चुके हैं, सबसे कम 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जो यहाँ पे मलिन होगा वो आंसर हो जाएगा अहमदाबाद, है ना। सबसे कम मलिन वाली की बात हो जाएगी तो आपका आंसर हो जाएगा अहमदाबाद, ठीक है, अहमदाबाद बिल्कुल सही है। ओके, अगला, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से कौन से राज्य ने सबसे कम नगरीकरण का प्रतिशत दर्ज किया? सबसे कम नगरीकरण का प्रतिशत दर्ज किया, तो सबसे कम नगरीकरण का जो प्रतिशत है वो आपका हिमाचल प्रदेश ने दर्ज किया है। 2011 की जनगणना के अनुसार बता रहा हूं, 2011 की जनगणना के अनुसार। हाँ, हिमाचल प्रदेश इसका सही उत्तर है। और सबसे ज्यादा नगरीकरण का पूछा जाता तो क्या लगाते? सबसे ज्यादा नगरीकरण का पूछा जाता क्या लगाते? सबसे ज्यादा नगरीकरण, सबसे ज्यादा नगरीकरण का पूछा जाता तो क्या लगाते? तो आप कहते गोवा। और अगर केंद्र शासित पूछ लेता है यहां पे तो क्या लगाते? केंद्र शासित प्रदेश पूछ लेता तो क्या लगाते? तो सबसे ज्यादा नगरीकरण वाला तो कहेंगे दिल्ली। क्लियर, याद रखोगे? Thank you. आगे बाकी आपके सेंसस पढ़ाया जाएगा अच्छे से। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में न्यूनतम लिंगानुपात पाया जाता है? ये तो आप कर ही सकते हैं, न्यूनतम लिंगानुपात वाला क्वेश्चन, न्यूनतम लिंग, अब ये ना कर पाओगे तो क्या कर पाओगे? दादरा नागर हवेली के साथ अब इसको मिला दिया गया है ना। सर्वाधिक लिंगानुपात पांडिचेरी हो जाता, सर्वाधिक पूछा जाता लिंगानुपात, सर्वाधिक लिंगानुपात पूछा जाता तो पांडिचेरी हो जाता।
और न्यूनतम पूछा जा रहा 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा जा रहा तो दमन दीव हो जाएगा। तो 2011 की जनगणना आपको बहुत इंपॉर्टेंट रखना है। ओके, एक पूछा सर कितनी है? <laughs> एक हजार पुरुषों पर 618 महिलाएं, एक हजार पुरुषों पर 618 महिलाएं। और पांडिचेरी में बात की जाए तो एक हजार पुरुषों पर एक हजार सैंतीस महिलाएं, एक हजार पुरुषों पर एक हजार सैंतीस महिलाएं। चलो अगला प्रश्न, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर मिलियन शहर नहीं है, नहीं 10 लाख की जनसंख्या नहीं पार करी है, यह पूछ रहा है। जल्दी से जल्दी। आगरा, मेरठ, प्रयागराज, मुरादाबाद। देखो 2011 की जनगणना के अनुसार पूछ रहा है ना, तो सात है ना, उत्तर प्रदेश में सात आपके ऐसे हैं, सात आपके शहर हैं जिनको क्या कहा गया है, मिलियन या मिलियन प्लस की श्रेणी में रखा गया है। कौन कौन से? कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, बनारस। जल्दी बताइए कौन कौन से होंगे? कानपुर, लखनऊ, आगरा, गाजियाबाद, प्रयागराज, मेरठ। ठीक है, एक बताइए कौन सा नहीं होगा? मुरादाबाद। मुरादाबाद को मिलियन प्लस या मिलियन प्लस सिटी में नहीं रखा गया है, मिलियन शहर या मिलियन सिटी या मिलियन प्लस सिटी में नहीं रखा गया है। अब एक बताइए, छह हमने बता दिए, सातवां बताइए जल्दी जल्दी। कानपुर, लखनऊ, अच्छा बनारस नहीं लिखा ना हमने यहाँ पे, बनारस। चलिए अगला, तो कितने क्वेश्चन हो गए अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे। आ, अब एक सेकंड रुकना, ज्योग्राफी से कितने क्वेश्चन थे बेटे बच्चे? ज्योग्राफी से कितने क्वेश्चन थे? ज्योग्राफी से थे अड़तीस, अड़तीस का मतलब बीस उससे हो गए अठारह। एक सेकंड रुकना है, यहाँ लिख लेता हूं। ज्योग्राफी से कितने क्वेश्चन हो गए? अठारह प्रश्न। इसके बाद जनगणना से कितने प्रश्न हो गए? जनगणना से कितने प्रश्न हो गए? अड़तीस के बाद जितने भी हो जाएंगे, अड़तीस के बाद कहां तक पहुंचे हम लोग? अड़तीस के बाद हम लोगों ने पहुंचे थे तैतालीस, यानी अड़तीस के बाद उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैतालीस, पांच। जनगणना से कितने प्रश्न थे? पांच। लिख लेते हैं यहाँ पे, जनगणना से प्रश्नों की संख्या हो जाएगी पांच। एक सेकेंड, जनगणना से प्रश्नों की संख्या हो गई पांच प्रश्न। ठीक है, तो ये हो गई। अब आ जाएंगे संविधान से, अब आ जाएगा संविधान से, अब संविधान के आते हैं। ठीक है, बोर तो नहीं हो रहे हो तुम लोग? पहले तो बताओ, सभी लोग बताएंगे, कोई बोर तो नहीं हो रहा ना यहाँ पे? हाँ सर, मुरादाबाद में जनसंख्या तो बहुत है, लेकिन मुरादाबाद में आ, 2011 की जनगणना के अनुसार अगर शहर की बात की जाए तो कितनी है? 0.89 मिलियन, 0.89 मिलियन। सर <laughs> चलिए कोई बात नहीं। हाँ बेटा, प्रयागराज के बाद है ना, प्रयागराज के बाद आपका मुरादाबाद ही आएगा, लेकिन 0.8 मिलियन है ना 2011 की जनगणना के अनुसार। अब एक बार फिर से है ना, देखो 1500 से 1000 लोग आ गए, बहुत नाइंसाफी है, लेकिन लाइक आप लोगों ने पूरे नहीं करें, 2000 के आसपास लाइक चाहिए थे हमको आज। क्या लाइक कर देंगे सभी लोग जो नए बच्चे हैं? दिक्कत तो नहीं रही, प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, डर तो नहीं रहे हो, मजा आ रहा ना? क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ऐसे ही। चलिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसके सभी नागरिकों को कौन सा न्याय प्रदान करने की व्यवस्था की गई है? संविधान की प्रस्तावना, तो कुछ प्रश्न प्रश्न हम बताते हैं, तब तक आप बताओ प्रस्तावना का विचार कहां से लिया गया, प्रस्तावना की भाषा कहां से ली गई, उद्देश्य प्रस्ताव सबसे पहले कब पेश किया गया, है ना, फिर इसके बाद उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश किया, किसने पेश किया, ठीक है, किसने पेश किया, फिर इसके बाद ये प्रस्ताव कब पास हुआ और इसमें कितनी बार संशोधन हुआ, कितनी बार संशोधन हुआ, कितनी बार संशोधन हुआ, और है ना कब हुआ और क्या जोड़ा गया, ये पूछा जाएगा। तो पढ़ा जाए। हाँ, तो विचार लिया गया अमेरिका से, तो प्रस्तावना का विचार भारतीय संविधान में प्रस्तावना का विचार किससे लिया गया? अमेरिका से। प्रस्तावना की भाषा कहां से ली गई? आप कहेंगे ऑस्ट्रेलिया से। प्रस्तावना की भाषा कहां से ली गई? आप कहेंगे ऑस्ट्रेलिया से। प्रस्तावना पेश कब की गई थी? तो कहेंगे 13 दिसंबर 1946 को। किसने पेश करी थी? जवाहरलाल नेहरू ने। पास कब हुई थी? 22 जनवरी 1947 को। कितनी बार संशोधन हुआ था? एक बार। कब हुआ था? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत। क्या जोड़ा गया था? समाजवाद, अखंडता, पंथ निरपेक्ष। समाजवाद, अखंडता और पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया? तो यहां पर क्या हो जाएगा? समाज, हाँ तो न्याय। हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों में सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, ठीक है। तो यहां पे क्या लगाएंगे? सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक।
सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्राप्त कराने के लिए तथा उन बस चलो छोड़ो, आगे बढ़ते हैं। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर, देखो अब यहां पे समझिएगा, संसद राज्य सूची में शामिल विषयों पर कानून बना सकती है। हमको पता है संसद राज्य सूची में शामिल विषयों पर कानून बना सकती है, लेकिन यह कह रहा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? कौन सा? अंतरराष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी करने के लिए। बात समझ आ रही है? अंतरराष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी करने के लिए पूछ रहा है। अनुच्छेद दो सौ बावन क्या कहता है? दो या दो से अधिक राज्य, समझिएगा, दो या दो से अधिक राज्य यदि आपस में सहमति बना लें, दो या दो से अधिक राज्य अगर सहमति बना लें, या फिर कोई भी राज्य सहमति बना ले कि आप राज्य सूची में क्या कर सकते हैं, दो या दो से अधिक राज्य अपनी सहमति बना लें और संसद से कह दें कि आप हमारे राज्य सूची में शामिल विषयों पर कानून बनाइए, तो फिर संसद बना सकती है। तो ये दो या दो से अधिक राज्यों के लिए था। बात समझ आ रही है? दो सौ उनचास क्या है? राष्ट्र हित से संबंधित है। यदि राष्ट्र हित से संबंधित कोई कानून बनाना हो और राज्य सूची संबंधित हो तो उसके लिए है। बात समझ में आ रही है मैं क्या बता रहा हूं? दो सौ पचास किसके लिए है? आपातकाल जब लग जाए तब संसद बना सकती है। आपातकाल लग जाए, आपातकाल की स्थिति में, आपातकाल की स्थिति में संसद राज्य सूची में कानून बना सकती है। तो इसका जो आंसर होगा पैंतालीसवें का वो क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अंतरराष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी करने के लिए संसद कब राज्य सूची में बना सकती है? तो आप कहेंगे दो सौ तिरपन। तो आपातकाल के दौरान संसद राज्य सूची में कानून बना सकती है अनुच्छेद दो सौ पचास। राष्ट्रहित के संबंध में, राष्ट्रहित के संबंध में तो आप कहेंगे अनुच्छेद दो सौ उनचास। राज्यों की सहमति पर तो आप कहेंगे दो सौ बावन। अंतर है। अगला, ये तो बहुत आसान सा प्रश्न था, इसको तो सब लोग करके आए होंगे, इसको नहीं छोड़ा होगा किसी ने। बात समझ में आ रही है? हाँ, इसको नहीं छोड़ा होगा, करिए जल्दी से, इसको बहुत बार बताया भी है। खैर, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय वनडे लेवल के एग्जाम में भी हमने आपको ये सब बताया है। निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं, है ना? देखो यहां पे बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, जैसे निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति, तो आप कहेंगे नीलम संजीव रेड्डी, जाकिर हुसैन, है ना, कार्यकाल में मृत्यु, कार्यकाल में मृत्यु, और प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति। इसके बाद ये प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति, प्रथम सॉरी मुस्लिम कह रहा, कार्यकाल में मृत्यु, दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति, कार्यकाल में मृत्यु, हाँ कार्यकाल में मृत्यु और दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति।
शंकर दयाल शर्मा सर्वाधिक प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया, सर्वाधिक प्राइम मिनिस्टर के साथ काम करने वाले राष्ट्रपति। चलिए, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे नीलम संजीव रेड्डी। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नीलम संजीव रेड्डी। याद रखिएगा नीलम संजीव रेड्डी सही है। नीलम संजीव रेड्डी दो बार लोकसभा स्पीकर भी रह चुके हैं, दो बार लोकसभा स्पीकर रह चुके हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, क्वेश्चन नंबर कह रहा है फोर्टी सेवन, क्वेश्चन नंबर कह रहा है फोर्टी सेवन, पढ़िए और करिए। क्या कह रहा है? राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम क्या है? कोरम हमेशा एक बटे दस होता है, जैसा कि आपको पता है। कोरम कितना होता है? कोरम आपका एक बटे दस होता है। बात समझ में आ रही है? पक्की बात है, खत्म। तो आपका एक बटे दस कहां लिखा हो? ये लिखा हुआ है डी वाले में। इसको बताने की जरूरत ही क्या है? किसी सेशन को शुरू करने के लिए कोरम की आवश्यकता होती है, वो एक बटे दस होता है कुल सदस्यों का। कौन सा आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया? तिरानवे संविधान संशोधन, उन्नीस सौ तिरानवे, देखिएगा इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ, इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ और बानवेवां संविधान संशोधन हुआ। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ, इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे और बानवेवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन। ठीक है, इक्कीसवें संविधान संशोधन के तहत सिंधी को अपनाया गया था, इकहत्तरवें के तहत नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी को अपनाया गया था और इसके तहत बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को अपनाया गया था। पूछा क्या गया है? उन्नीस सौ तिरानवे में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं की गई थी? ये कैसा प्रश्न है? ये कैसा प्रश्न है? जरा इसको देखो, समझ नहीं आया क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन गलत है, पक्का है कि नहीं? ये क्वेश्चन गलत है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, बाईस भाषाओं का, और प्रारंभ में कितनी थी? चौदह। प्रारंभ में कितनी थी? चौदह भाषाएं।
अगला क्वेश्चन, साउथ एशिया दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए भारत का छह सूत्री प्रस्ताव भारत के किस प्रधानमंत्री द्वारा रखा गया? साउथ एशिया के लिए जो छह सूत्री प्रस्ताव था वो किसने रखा था, है ना, जिनके नाम पर हम लोग सुशासन दिवस मनाते हैं, है ना बेटा, क्या मनाते हैं? सुशासन दिवस मनाते हैं। जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे। अटल बिहारी वाजपेयी, सब लोग का आंसर आ रहा है अटल बिहारी वाजपेयी, बहुत बढ़िया, सभी लोग का आंसर बिल्कुल सही है, अटल बिहारी वाजपेयी। लेकिन अगर सुनिए क्वेश्चन बदल दूं, क्वेश्चन बदल दूं, अगर क्वेश्चन पूछा जाता सर्वप्रथम सर्वप्रथम साउथ एशिया क्षेत्रों के लिए भारत का छह सूत्री प्रस्ताव का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था, तो आप कहते सर्वप्रथम जो प्रयास था वो उन्नीस सौ बानवे में पीवी नरसिम्हा राव जी ने किया था, पीवी नरसिम्हा राव जी ने किया था, याद रखिएगा। किसने किया था? पीवी नरसिम्हा राव जी ने। क्लियर है? हाँ, अगर आपसे पूछा जाता सबसे पहले ऐसा प्रयास किसने किया था तो आप कहते पीवी नरसिम्हा राव जी ने किया था। क्लियर है? हाँ बिल्कुल याद रखिएगा। और इसको हम लोग कहते हैं लुक ईस्ट पॉलिसी। इस पॉलिसी को क्या कहते थे? लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी क्या कहते हैं? अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा जब ये काम किया गया तो क्या नाम दिया गया? एक्ट ईस्ट पॉलिसी। क्या नाम दिया गया? Act east policy. Clear है? हाँ, act east policy, okay okay, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एलपीजी नीति जो अपनाई गई, जो LPG liberalisation, privatisation and globalisation उन्नीस सौ इक्यानवे में, है ना, वो किसकी देन थी? तो आप कहेंगे पीवी नरसिम्हा राव जी की। और दूसरा कौन, है ना, मनमोहन सिंह जी की। और दूसरे कौन व्यक्ति? तो आप कहेंगे मनमोहन सिंह जी की। ठीक है, आगे निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ये क्वेश्चन भी लोगों के द्वारा छोड़ा ही गया था। ये क्वेश्चन इतना टफ था कि आपको चारों के चारों आंसर पता होंगे तभी आप कर पाएंगे। महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे बिल्कुल सही था, महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी। महिला स्वशक्ति योजना उन्नीस सौ अट्ठानवे बिल्कुल सही बताया है। महिला साम्राज्य योजना उन्नीस सौ नवासी में स्टार्ट हुई थी। और राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना ये दो हज़ार एक में शुरू हुई थी। राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना ये दो हज़ार एक में शुरू की गई थी।
अब ये कह रहा है पंचवर्षीय योजनाओं का मॉडल लगाइए, पंचवर्षीय योजनाओं का मॉडल, चलो लगाते हैं, कौन सी बड़ी बात है, ये तो आसान आसान प्रश्न है। पंचवर्षीय योजनाओं का मॉडल लगाना है, लगाओ भाई। पहला दूसरा तो दुनिया जान रही है, हैरत डोमर, पीसी महालनोबिस, पहला दूसरा दुनिया जान रही पीसी, है ना, तो लगा लो भाई। ए का दो, ए का दो और बी का चार, तो दो और चार जहां मिले बस वही इसका आंसर हो जाएगा। दो और चार यहां मिल रहा है सिर्फ, खत्म, है कि नहीं। और तीसरी पंचवर्षीय का हो जाता है एस चक्रवर्ती मॉडल और चौथी का हो जाएगा अशोक रुद्र मॉडल। अगला, भारत की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, समझिए इंपॉर्टेंट है। भारत की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? यानी कि अच्छा इकोनॉमी आ गई ना, इकोनॉमी आ गई, एक सेकंड, इकोनॉमी की क्वेश्चन शुरू हो गए, तो इकोनॉमी के क्वेश्चन यहां से शुरू हो गए, कहां से? छह सूत्री प्रस्ताव, ये ये छह सूत्री प्रस्ताव यहां से ये यहां तक आया आपका इकोनॉमी का क्वेश्चन, उनचास तक, उनचास तक आपके इकोनॉमी के क्वेश्चन है, यानी कि हम लोग यहाँ पे ले सकते हैं इकोनॉमी के उनचास क्वेश्चन है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग इकोनॉमी के उनचास क्वेश्चन है। तो तो अड़तीस और पांच तैतालीस, तैतालीस और छह ही तो भवे छह प्रश्न, छह प्रश्न। संविधान के कितने प्रश्न आए? सिर्फ छह प्रश्न, ठीक है। संविधान के बाद क्या शुरू हो गया? इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था शुरू हो गया, अर्थव्यवस्था शुरू हो गई, ठीक है। अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था से कितने प्रश्न होंगे अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ देखते रहना किसमें कितने प्रश्न पूछे गए हैं, उसी हिसाब से तैयारी हम लोग और जोरों शोरों से करेंगे, है ना। हालांकि ये सब लेवल बढ़ता रहता है, घटता रहता है, लेकिन फिर भी चलिए आगे। हाँ, क्या बताया? सेवा क्षेत्र, बिल्कुल सही है। भारतीय अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा जो जीडीपी में योगदान देता है वो कौन सा है? सेवा क्षेत्र है, बिल्कुल सही बताया, सेवा क्षेत्र बिल्कुल सही आंसर है, है ना। तृतीय क्षेत्र या सेवा क्षेत्र सबसे ज्यादा योगदान देता है सेवा क्षेत्र, लेकिन सबसे ज्यादा रोजगार किसमें है, है ना? भारत की जनसंख्या, भारत की जनसंख्या, भारत की सर्वाधिक जनसंख्या अभी किस क्षेत्र में लगी हुई है? भारत की सर्वाधिक जनसंख्या अभी किस क्षेत्र पर, है ना, जीवन निर्वाह कर रही है या फिर आजीविका का निर्वाह कर रही है? तो आप कहेंगे कृषक क्षेत्र। आजीविका का निर्वाह कर रही है तो आप कहेंगे कृषक क्षेत्र, ठीक है ना। और बाकी सेवा क्षेत्र सबसे बड़ा जीडीपी का योगदान है, याद रखिएगा। या जीवीए की बात की, सकल मूल्य वर्धन की बात की जाए तो सेवा क्षेत्र का योगदान 50% से भी ज्यादा है आपका, ठीक है ना, 50% से भी ज्यादा है, 53% से भी ज्यादा है, ठीक है। अगला, हाँ ये बताइए कि किस किस कृषक को सीमांत कृषक कहेंगे, किसको लघु कहेंगे, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, किसको मध्यम कहेंगे, किसको बड़ा कृषक कहेंगे, जल्दी से।
सीमांत कृषक, बड़ा कृषक, मध्यम कृषक और लघु कृषक। जल्दी देखो, बड़ा सीमांत कृषक सबसे छोटा होता है, सीमांत कृषक सबसे छोटा होता है, इसका फ्रंट मतलब कि लाइन वाइज कुछ जमीन होती है, को एक हेक्टेयर से भी कम, एक हेक्टेयर से भी कम, एक हेक्टेयर से भी कम है अगर आपके पास जमीन, तो आप कैसे किसान हैं? सीमांत किसान है, ठीक है ना। सीमांत के बाद आता है फिर लघु, क्या आता है? लघु। एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर के बीच में अगर आपका है तो, एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर की जमीन आपके पास है तो क्या है आप? लघु हैं। मध्यम कितना आएगा? मध्यम कितना आएगा? दो आ, मध्यम आ जाएगा दो से लेकर दस हेक्टेयर, ठीक है। अच्छा देखिएगा, मध्यम को भी दो भागों में बांट सकते हैं, एक होता है अर्ध मध्यम और एक होता है मध्यम। अर्ध मध्यम में क्या होगा? दो से लेकर चार हेक्टेयर, है ना, और मध्यम क्या जाएगा? चार हेक्टेयर से दस हेक्टेयर, और बड़ा किसका क्या हो जाएगा? दस हेक्टेयर से ज्यादा, ठीक है। तो मैंने आपको एक और बताया कि अगर आपसे कह दिया जाए अर्ध मध्यम कृषक, अर्ध मध्यम कृषक किसे कहा जाएगा? अर्ध मध्यम कृषक, तो अर्ध मध्यम कृषक उसे कहा जाएगा जिसके पास दो से लेकर चार हेक्टेयर तक की भूमि होगी। इसके कितनी बच्चे? तो दो से लेकर चार हेक्टेयर की भूमि होगी। तो हमने आपको यहां पर पांच बता दिए, एक आपको बता दिया हमने लघु कृषक, मध्यम कृषक, अर्ध मध्यम कृषक, बड़ा कृषक और सीमांत कृषक। अगला, भारत में जिन व्यवसायों का विनियोग एक करोड़ से एक करोड़ रुपए तक या कारोबार पांच करोड़ तक है, उन्हें कौन सा मध्यम, कौन सा उद्यम माना जाता है? तो आपको पता होगा एमएसएमई सूक्ष्म लघु और मध्यम होते हैं, सूक्ष्म लघु और मध्यम एक करोड़ तक, एक करोड़ से दस करोड़, दस करोड़ से पचास करोड़, ठीक है ना। तो सूक्ष्म लघु और मध्यम होता है इसमें, सूक्ष्म लघु मध्यम, छोटे कुछ नहीं होता है इसमें, है ना। सूक्ष्म लघु और मध्यम होता है। एक करोड़ तक विनियोग कितना होगा? एक करोड़ तक, ठीक है, एक करोड़ तक। फिर लघु किसे कहेंगे? लघु किसे कहेंगे? एक करोड़ से दस करोड़ तक, ठीक है। लघु किसे कहेंगे? एक करोड़ से दस करोड़, एक करोड़ से दस करोड़, है ना। और मध्यम किसे कहेंगे? दस करोड़ से पचास करोड़, ठीक है। चलिए, अच्छा, ये कारोबार क्या है? टोटल टर्नओवर। अगर पांच करोड़ तक का टर्नओवर है सालाना तो आप सूक्ष्म उद्योग है, अगर पांच करोड़ से पचास करोड़ है तो लघु है, और पचास करोड़ से ढाई सौ करोड़ है तो मध्यम है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर क्या है, एक करोड़ तक है ना, तो इसका आंसर क्या लगा देंगे? इसका आंसर लगा देंगे सूक्ष्म उद्यम। क्या है इसका आंसर? सूक्ष्म उद्यम।
ठीक है, हाँ स्मॉल, क्लियर है। तो टर्नओवर और इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कहा जाता है। इन्वेस्टमेंट एक करोड़ तक है तो लघु सूक्ष्म है, एक करोड़ से दस करोड़ तक है तो लघु है, दस करोड़ से पचास करोड़ तक है तो मध्यम है। और टर्नओवर की बात की जाए, सूक्ष्म की बात क्या है, पांच करोड़ तक सूक्ष्म है, पांच से पचास लघु है और पचास से दो सौ पचास मध्यम है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचपन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचपन कह रहा है भारत के कृषि उत्पाद व्यापार एवं वाणिज्य बिल 2020 में से निम्न में से किसका उल्लेख नहीं किया गया था। ये क्वेश्चन पुराना है, इसको तो हटा भी दिया गया है, अब इसका काम ही नहीं है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपका ड्रॉप आउट है, तो इसका हमसे कोई मतलब नहीं है, इसका हमसे कोई मतलब नहीं है। वैसे इसमें न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात नहीं कही गई थी, ठीक है, और बहुत आपने देखा होगा लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश में तो बहुत सारे किसान मारे गए थे, ये सब चीजें थी। हाँ, ये करेंगे। कौन सा एक्ट कब पास हुआ था? कंपनी अधिनियम 2013 में पास हुआ था, बिल्कुल सही है कि गलत, आप बताइए फटाक से, कौन सा अधिनियम कब पास हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए, कंपनी अधिनियम 2013 में पास हुआ था, बिल्कुल सही है। साझे पार्टनरशिप एक्ट 1932 में आया था, सही है। वस्तु विक्रय अधिनियम 1930 में आया था, सही है, है ना। भारतीय संविदा अधिनियम, बस यही आपका गलत हो जाएगा क्योंकि आपका अठारह सौ बहत्तर में आया था और ये क्वेश्चन छोड़ने वाला है, ये क्वेश्चन छोड़ने वाला है, इसमें अगर तुक्का मारेंगे तो गलत ही होने वाला है। ठीक है, अगला ये कर सकते हैं, ये तो आसान है। आरबीआई के गवर्नरों का कालक्रम के अनुसार लगाना है, ये तो हम लोग कर सकते हैं कि पहले कौन आया था बाद में कौन आया था, ये हम लोग कर सकते हैं। ठीक है ना, हमको पता है यहाँ पे सी रंगराजन, आईजी पटेल, डी सुब्बा राव और डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो आईजी पटेल सबसे पहले आए हैं, आईजी पटेल के बाद आपके मनमोहन सिंह आए हैं, तो दो के बाद आपका चार आएगा, यानी यहाँ पर इसका सिर्फ एक ही आंसर सही होगा, बी वाला। इसको मिला लीजिएगा। आरबीआई के बारे में और मैं क्या ही बताऊं आपको, आरबीआई के बारे में क्या क्या जानना चाहते हैं। आरबीआई एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण किया गया। एक अप्रैल 1935 में इसकी क्या की गई मेरे बच्चों, आप कहेंगे स्थापना की गई। आरबीआई का हेडक्वार्टर क्या है, तो आप कहेंगे मुंबई है। आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे, तो आप कहेंगे पहले गवर्नर थे आपके सर ऑसबर्न स्मिथ। कौन थे? Sir Osborne Smith. कौन थे? Sir Osborne Smith. ठीक है, आरबीआई क्या है? ये केंद्र सरकार का बैंक है या भारत का बैंक है? भारत सरकार का बैंक है। भारत सरकार का बैंक कौन है? तो आप कहेंगे आरबीआई है, है ना। भारत सरकार का बैंक है। बैंकों का बैंक है, बैंकों का बैंक है। बैंकों को लोन कौन देता है? आरबीआई देता है। अंतिम घड़ी का बैंक है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बन जाएंगे आपके।
हाँ, तो आपका इकोनॉमी के क्वेश्चन खत्म, यानी कि सत्तावन क्वेश्चन तक थे, है ना, सत्तावन क्वेश्चन। तो देख लेते हैं भाई इकोनॉमी के टोटल कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, इकोनॉमी के टोटल कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, हम्म, कहाँ गया, हाँ इकोनॉमी कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, तो सत्तावन तक हैं, सत्तावन तक। तो देख लेते हैं, अड़तीस, अड़तीस पाँच तैतालीस, छः उनचास, उनचास और आठ कितना हो गया सत्तावन, आठ प्रश्न, ठीक है, अर्थव्यवस्था से आठ प्रश्न। अब आएंगे विज्ञान में, आप किसमें आ जाएंगे, विज्ञान में, ठीक है। इसको नीचे ले आते हैं, बहुत ऊपर जाना पड़ता है, ठीक है बच्चे। अब आ जाएंगे हम लोग किसमें, विज्ञान में। विज्ञान से तो कम से कम बीस प्रश्न आते हैं, विज्ञान से कम से कम बीस प्रश्न के आसपास आते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है अट्ठावन, चलिए करिए। जब ऊबने लगना तो बता देना कि सर अब ऊब गए हैं, अब बस करिए, अब कल पढ़ा दीजिएगा, ठीक है ना। तो ऊबने लगना तो बता देना। तो हम लोग एक सौ चालीस प्रश्न है, एक सौ चालीस में सत्तर आज कर लेंगे, सत्तर कल कर लेंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। सत्तर आज कर लेंगे, सत्तर कल कर लेंगे, क्या बोलते हो? साइंस तक कर लेते हैं, जैसा आपको मन गए। और तीन घंटे पढ़ना तो तीन घंटे ही पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब तक मन करे तब तक पढ़ो, अदरवाइज मत पढ़ो, ठीक है। तो चलिए क्या कह रहा है, एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न की जा सकती हैं, है ना। हमको पता है, हमको पता है ठोस में, ठोस में अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं, है ना, और ठोस द्रव गैस तीनों में आपकी होती हैं, तीनों में आपकी होती हैं अनुदैर्ध्य तरंग। कौन सी तरंग होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंग होती हैं। अब देखिए अप्रगामी क्या है, अप्रगामी मतलब क्या है, स्टेशनरी, है ना। अप्रगामी मतलब क्या है, स्टेशनरी, स्थिर हो जाती हैं, है ना। समझिएगा, मैं क्वेश्चन बताने की कोशिश करूंगा, ओके। अनुप्रस्थ तरंग क्या होता है समझो, अनुप्रस्थ तरंग क्या होता है, जब माध्यम के कण, जो माध्यम के कण होते हैं वो जब वो लंबवत कंपन करते हैं, जब माध्यम के कण लंबवत कंपन करते हैं तो वो आपका होता है अनुप्रस्थ तरंग। क्या होता है मेरे बच्चे? अनुप्रस्थ तरंग होता है, इसको याद रखिएगा। और जो भी डोरियों में, जो द्रव के पृष्ठ पर और जो कि डोरियों में, ठोसों में उत्पन्न की जाती है, वो सब आपकी अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। वो सब क्या होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। और अगर माध्यम बंद है तो वो अप्रगामी तरंग है, माध्यम खुला है तो वो प्रगामी तरंग है। बात समझ आ रही है? तो सितार का माध्यम बंद होता है यानी अप्रगामी बिल्कुल सही है, और डोरियों से बनाया जाता है इसलिए आप अनुप्रस्थ सही है, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अप्रगामी और अनुप्रस्थ। बाकी जब हम लोग वेव पढ़ेंगे, वेव एंड मोशन, तो उसमें और पढ़ा दिया जाएगा।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये आप करेंगे, काफी आसान है। मनुष्य का कान एक हजार हर्ट्ज पर सबसे सुग्राही होता है। मनुष्य की आंख लाल रंग के लिए सबसे अधिक सुग्राही होती है। सुनने की दृढ़ता एक बटे दस सेकंड होती है, जबकि देखने का जो विजन होता है वो एक बटे सोलह सेकंड होता है। इसका मतलब क्या है? जब मनुष्य जब मनुष्य किसी चीज को देखता है तो उसका प्रतिबिंब उसके दिमाग पर एक बटे सोलह सेकंड तक बना रहता है। समझ में आ गया? एक बटे सोलह सेकंड तक, है ना। और उसमें एक इमेज क्लिक हो जाती है, चिक ऐसे करके एक, हाँ सत्तर करा दीजिएगा सर, ओके ठीक है, सत्तर ही करा देते हैं, लेकिन लाइक का बटन दबा देंगे, ठीक है ना, लाइक का बटन दबा देंगे, ठीक है। सभी लोग जैसे ही पंद्रह सौ, डेढ़ हजार, दो हजार लाइक हो जाएंगे वैसे ही मैं छुट्टी ले लूंगा, ठीक है। हाँ, तो मनुष्य की आंख का रंग किसके लिए सुग्राही होता है? तो आप कहेंगे हरे रंग के लिए, हरे रंग के लिए। हम लोग सावन को देखना पसंद करते हैं, ना कि मौत को, है ना। लाल रंग होता है खतरे का निशान। तो मनुष्य की आंखें क्या होती हैं? लाल रंग के लिए सुग्राही होती हैं। सॉरी गलत है ये, क्योंकि हरे रंग के लिए सुग्राही होंगी। बाकी मनुष्य है ना बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज तक की तरंगे सुनता है, बीस हजार हर्ट्ज तक की तरंगे सुनता है, हाँ कि ना। इसे कहते हैं श्रव्य तरंगे, इसे कहते हैं श्रव्य तरंगे। और बीस हजार हर्ट्ज के ऊपर हो जाता तो इसको कहते हैं पराश्रव्य तरंगे, है ना। और बीस हर्ट्ज से कम हो जाता तो इसको कहते हैं अवश्रव्य तरंगे, अवश्रव्य तरंगे। अब बीस से बीस हजार है तो बीस हजार, बीस से बीस हजार के बीच में एक हजार तो आ ही रहा है, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं, अगला अभी देखेंगे। अगला, हाउ टू आइडेंटिकल, क्या दो एक जैसे बल्बों में किस प्रकार जोड़ने से अधिक रोशनी मिलेगी? अब ये आपने देखा होगा घर की वायरिंग वगैरह की जाती है ना, तो समांतर क्रम और श्रेणी क्रम से क्वेश्चन पूछा गया है, तो आराम से इसका आंसर हो जाएगा, है ना। कह रहा है, है ना, कह रहा है कि दोनों श्रेणी क्रम में हो, दोनों समांतर क्रम में हो, क्या होगा इसका आंसर? क्या होगा आंसर? भाई एक बल्ब को किस प्रकार जोड़ने पर अधिक रोशनी मिलेगी? तो आप कहेंगे सर समांतर क्रम में, समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो अधिक रोशनी मिलेगी, है कि नहीं? समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो अधिक रोशनी मिलेगी, हाँ समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो अधिक रोशनी मिलेगी, ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। क्यों समांतर क्रम में क्यों होता है? प्रतिरोध कम हो जाता है ना, हर प्रतिरोध पर विभवांतर समान मिलेगा और प्रतिरोध भी कम मिलेगा। प्रतिरोध का रेजिस्टेंस मतलब होता है रोकना, है ना, रोकना। इलेक्ट्रॉन रोक देगा तो बिजली ज्यादा मिलेगी नहीं, तो यानी कि रोशनी ज्यादा होगी नहीं। नॉर्मल सा क्वेश्चन था। हाँ, चलिए, कौन सा तत्व सरसों कौन सा तत्व सरसों में तेल की मात्रा बढ़ाने के लिए अधिक उपयोगी होता है? फटाक से बताओ।
जल्दी। किसी भी किसी भी बीज में, किसी भी बीज में या सरसों में तेल की मात्रा बढ़ाने के लिए क्या यूज होता है? आपको पता है ना भाई, सल्फर, इतनी बार बताया गया गंधक सल्फर। अगला, हाइड्रोजन सल्फाइड किसका प्रदूषक है? जल्दी। मैं तो आईआईटीएन हूं, तीसरा क्लास कभी ना दूर था, क्या कह रहा है ये? हाँ ये बता दूं पहले, हाइड्रोजन सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड सड़े हुए अंडे की गंध होती है, सड़े हुए अंडे की गंध, सड़े हुए अंडे की गंध होती है आपकी हाइड्रोजन सल्फाइड। और सड़े हुए अंडे के मतलब क्या है? सड़ा हुआ पशु, वनस्पति, ये सब आपके आ जाएंगे। ठीक है, तो इसका आंसर क्या लगा देंगे? सड़े हुए वनस्पति और पशु पदार्थ, सड़े हुए वनस्पति और पशु पदार्थ, यहां से निकलती है हाइड्रोजन सल्फाइड। ओके, सीवर ईवर होता है ना, सीवर ईवर कब खोलते तो नाले से जो बदबू आती है भयंकर तरीके से, वो भी तो हाइड्रोजन सल्फाइड है आपकी। ठीक है, अंडे में कौन सा प्रोटीन होता है? अंडे से बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। अंडे का अध्ययन क्या कहलाता है? अंडे का अध्ययन क्या कहलाता है? और अंडे में कौन सा प्रोटीन होता है? बताइए। अंडे का अध्ययन क्या कहलाता है और अंडे में कौन सा प्रोटीन होता है? तो अंडे का अध्ययन कहलाता है ऊलॉजी। क्या कहलाता है? ऊलॉजी। और अंडे में प्रोटीन कौन सा होता है? तो आप कहेंगे एल्ब्यूमिन। कौन सा होता है? एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन होता है। पक्का पक्का? तो बताइए ग्लोब्यूलिन किसमें होता है? ग्लोब्यूलिन, ग्लोब्यूलिन तो आप कहेंगे मानव रक्त में, मानव रक्त में सबसे ज्यादा होता है ग्लोब्यूलिन। ठीक है, चलिए आगे बहुत सारे क्वेश्चन आगे आपके पेपर में आएंगे। दस दिनों से अधिक दिन तक उपवास रखने पर लिवर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? लिवर से सारा ग्लूकोज खत्म हो जाएगा। लिवर से सारा ग्लूकोज क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। तो याद रखिएगा, जब आप ज्यादा भोजन कर लेते हैं तो ग्लूकोज, जब आप ज्यादा भोजन कर लेते हैं तो ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाता है ग्लाइकोजन में। ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ग्लाइकोजन में, है ना। और ग्लाइकोजन क्या है? भोजन का संचित रूप है, भोजन का संचित रूप है। याद रखिएगा, भोजन का क्या है? संचित रूप है ग्लाइकोजन, ठीक है ना। अब जब ये ग्लाइकोजन कहां पर स्थित रहता है तो आप कहेंगे यकृत में। और जब ग्लूकोज कम हो जाता है तो अग्नाशय में, अग्नाशय में एक ग्लूकेगान नाम का हार्मोन होता है, ग्लूकेगान नाम का हार्मोन होता है। ये ग्लूकेगान हार्मोन जाता है यकृत के पास। ग्लूकेगान हार्मोन किसके पास जाता है? यकृत के पास जाता है, है ना। और यकृत से कहता है कि ग्लूकोज कम हो गया है, तो वापस ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदल जाता है। समझ में आ गया? समझ में आ गया? बाकी बातें बाद में बताएंगे ना यार। अगला, चौसठवां क्वेश्चन कर रहा है मकड़ियों द्वारा, देखिए उत्तर भारत एकमात्र देश है, भारत एकमात्र देश है जहां पर पांचों प्रकार के रेशम पाए जाते हैं, जहां पे पांच पांचों प्रकार के रेशम पाए जाते हैं। भारत एकमात्र देश है जहां पे पांचों प्रकार के रेशम पाए जाते हैं। और भारत में से उत्तर प्रदेश एकमात्र राज्य है जहां पर सारे प्रकार के रेशम पाए जाते हैं। जैसे अगर टसर रेशम की बात की जाए तो टसर रेशम झारखंड, टसर रेशम के उत्पादन में झारखंड बहुत आगे है, है ना। मूंगा रेशम कर्नाटक बहुत आगे है, मूंगा रेशम में कर्नाटक बहुत आगे है, है ना। इरी रेशम, इरी रेशम, इरी रेशम में आपका असम बहुत आगे है, है ना। सहतूती रेशम, सहतूती रेशम इसमें आपका कर्नाटक ही आगे है, ठीक है। तो पूछ क्या रहा है, कह रहा मकड़ियों द्वारा जो रेशम बनाया जाता है उसे कहते हैं गौसिमर रेशम। मकड़ियों के जाल से जो रेशम बनता है वो कौन सा है, गौसिमर रेशम है। और रेशम क्या है, एक प्रोटीन है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेशम क्या है, एक प्रोटीन है। अगला, निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में से कौन सा सभी आवश्यक अमीनो अम्ल का सर्वोत्तम स्रोत होता है? जब हमने आपको साइंस पढ़ाते हैं उस साइंस में आपको मैंने सब पढ़ाया हुआ है, बताएंगे फटाक से, जल्दी से, जल्दी। अच्छा बोला बताया नहीं क्या हमने, सॉरी, हाँ बता तो दिया है। अगला <laughs> चलिए बताइए। मछली बता रहे हैं, मछली जल की रानी है और तुमको तलकर खानी है, हमें सब पता है, ठीक है। चलिए अच्छा देखते हैं। देखो केला जो है वो कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है। अमीनो अम्ल का मतलब है प्रोटीन, और सबसे ज्यादा प्रोटीन हमको मिलेगा दाल में, नहीं तो सोयाबीन में। क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? लेकिन कह रहा है आवश्यक अमीनो अम्ल का सर्वोत्तम आहार है, आवश्यक, एसेंशियल अमीनो एसिड। इसलिए हम लोग दाल ना लगा के क्या लगाएंगे, अंडा। आवश्यक अमीनो अम्ल की बात की जा रही है। 22 प्रकार के अमीनो अम्ल होते हैं। टोटल अमीनो अम्ल कितने होते हैं, 22 प्रकार के। उसमें एसेंशियल नॉन एसेंशियल दो भाग में होता है। तो एसेंशियल आपको प्राप्त करना है तो एग, अंडा लेना पड़ेगा, क्योंकि एल्ब्यूमिन में आपको सब मिल जाता है। एल्ब्यूमिन में आपको अधिकतर मात्रा में जो आवश्यक अमीनो अम्ल हैं वो आपको पूरे मिल जाएंगे। एमाइन और कार्बोक्सिल दोनों के गुण विद्यमान होते हैं इसमें। बात समझ आ रही है? इसमें आपके एमाइन और कार्बोक्सिल दोनों के गुण विद्यमान रहते हैं, दोनों गुण विद्यमान रहते हैं।
समझ में आ रहा है मेरे बच्चों? चलिए छाछठवां, तुलसी के पौधों का औषधि महत्व क्यों है? तुलसी के पौधे का औषधि महत्व क्यों है, जल्दी बताएंगे। क्योंकि उसमें फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं मेरे बच्चे? फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं, जो आपके दांत संबंधी रोगों को, सांस से अगर बदबू आती है उससे, सर्दी जुकाम आ जाता है उससे, है ना, उन सब चीजों से रक्षा करती है। कहीं लिखा होगा देख लो, मुझे नहीं पता है। तुलसी के पौधे का औषधि महत्व क्यों, हाँ लिखा तो है, उसमें पाया जाता है फ्लेवोनॉइड्स। क्या पाया जाता है? फ्लेवोनॉइड्स, ठीक है। तो फ्लेवोनॉइड्स पाया जाता है तुलसी के पौधे में, इसलिए इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इंपॉर्टेंट नहीं होता। अगर कहा जाता है तुलसी के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है, तो ऑसिमम, याद रखिएगा ऑसिमम, क्लियर है, ऑसिमम, ऑसिमम सैक्टम, ऑसिमम सैंक्टम, ठीक है। अच्छा बताइए, तुलसी जैसे हिंदू की पौराणिक कथाएं आपने पढ़ी होंगी हिंदू धर्म की, कितने लोग देखते हैं, कौन जानता है? आप लोगों ने हिंदू धर्म की, बेटा अब लाइक करके आप ये, ये, अब एक हज़ार लाइक पहुंच गए जाने चाहिए ना, अब थोड़े से बचे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बचे हैं, सत्तर अस्सी बचे हैं, कर दो जल्दी से, और दो घंटे की क्लास भी कंप्लीट होने वाली है, है ना। सत्तर अस्सी कर दो फिर छुट्टी, सत्तर कंप्लीट भी करने वाले हम लोग, क्या बोलते हैं, है कि नहीं? तो चलिए फिर सत्तर हम लोग कल कर लेंगे, इतनी ही ज़्यादा मात्रा में कल भी जुड़ना, ठीक है ना। फिर इसके बाद दो तीन दिन की आपकी छुट्टी हो जाएगी, क्यों? क्योंकि पंद्रह जुलाई को बैच आया है नया, अब उसके नोट्स तैयार करने हैं, उसकी पीपीटी तैयार करनी है, उसका डिज़ाइन तैयार करना है, उन सब के लिए हमें दो दिन की यूट्यूब से छुट्टी लेनी पड़ेगी, ठीक है ना। हम हम नहीं आएंगे, टीचर को लगा देंगे, या फिर हो सकता है मैं भी आ जाऊं अगर टाइम मिला गया तो। तो इसके बाद हमें दो दिन की छुट्टी लेनी पड़ेगी। पंद्रह से पंद्रह तारीख को बैच अनाउंस है और इसके बाद सत्रह से उसकी लगातार क्लासेस हैं। तो सारा पीपीटी इस बार मैं भी, इस बार आप विश्वास नहीं मानेंगे, इस बार मैं भी, है ना, बहुत जमकर तैयारी करके पंद्रह जुलाई वाला बैच ला रहा हूं, ठीक है। हाँ तो चलते हैं। हम्म हिंदू पौराणिक कथा की बात कर रहे थे। हिंदू पौराणिक कथाओं में बताया जाता है जो वृंदा थी, वृंदा है ना, वृंदा को ही जब उनको आशीर्वाद दिया गया था तो वृंदा बन गई थी तुलसी, क्योंकि वो जालंधर की पत्नी थी और जालंधर, बाकी बातें बाद में करेंगे। कह रहा है निम्न में से कौन सा एक सही सुमिलित नहीं है? बकरी जमुना पारी, भेड़ थार पार कर, गाय सिंधी, भैंस भदावरी, है ना। अब भैंस की जातियां आपको पता है, मुर्रा, भदावरी, जाफराबादी, मेहसाना, तराई, सूरत, नागपुरी, ये सब क्या है? भैंस की है। तो क्या गलत है इसमें?
ऐसी कौन सी बकरी है जिससे ऊन प्राप्त होता है? ऐसी कौन सी बकरी है जिससे ऊन प्राप्त होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगेंगे अंगोरा। सबसे ज्यादा पश्मीना भेड़ जो है उससे भी ऊन प्राप्त होता है। तो थार पारकर गलत हो जाएगा इसका आंसर, थार पारकर नहीं होगा, ठीक है, थार पारकर इसका गलत हो जाएगा। भेड़ की थोड़ा ना है थार पारकर, है कि नहीं? हाँ, किसकी है थार पारकर? गाय की है, गाय की है थार पारकर। भेड़ की कौन कौन सी प्रजाति है? तीन चार याद कर लीजिए। कच्छी, कूका, गुरेज, नुरेज। कच्छी, कूका, गुरेज, नुरेज, ये बस चार याद कर लीजिए। कच्छी, कूका, गुरेज, नुरेज, बस इतना याद कर लीजिए। हाँ, एक बार बीकानेरी भी पूछी गई थी, एक बार बीकानेरी भी पूछी गई थी, बीकानेरी। और हाँ, लोही भी तो पूछी गई है एक बार, यूपीपीएससी में लोही भी पूछी गई है। लोही, अगर कह दिया जाए कौन सी भेड़ सबसे ज्यादा दूध देती है, तो लोही, सर्वाधिक दूध, सर्वाधिक दूध कौन सा भेड़ देती है, तो आप कहेंगे लोही। याद रखोगे? बताओ जल्दी से, गाय की कौन सी प्रजाति सबसे भारी होती है? कांकरेज सबसे भारी प्रजाति, कांकरेज सबसे भारी। गाय की कौन सी प्रजाति सबसे भारी होती है? कहेंगे कांकरेज सबसे भारी होती है, सबसे भारी। संकर नस्ल कौन सी है गाय की? संकर नस्ल, मिलावटी संकर नस्ल कौन सी है? तो आप कहेंगे जरसिंध, जरसिंध। यानी कि एग्रीकल्चर से भी दो तीन प्रश्न आपके आते हैं, देखना पड़ेगा इसको, है ना। चलो, काशी लालिमा निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है? काशी लालिमा निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है? जल्दी से। आवृत बीजी पौधा है, आ, और बता देता हूं, क्रूसीफेरी, लिलिएसी, म्यूजेसी। हाँ, म्यूजेसी कुल का पौधा है, म्यूजेसी कुल का पौधा है। आप बताइए, लिलिएसी, म्यूजेसी, पाल्मी, ग्रामिनी, क्रूसीफेरी, मालसेवी, ठीक है, ये म्यूजेसी कुल का पौधा है। आप बताएंगे क्या है? म्यूजेसी में आता है आपका केला, मूसा सार्डिका, ठीक है। हाँ, आपका आंसर आ जाएगा भिंडी, उत्तर है इसका भिंडी, है ना। इसका उत्तर क्या है? भिंडी। तो काशी लालिमा किसकी है? तो कहेंगे भिंडी है। अगर आपसे पूछा जाए सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ है, बताइए जल्दी से, राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थान कहाँ है सब्जी वाला, क्या बताएंगे जल्दी?
हाँ हाँ बेटा, ये आपने हरी भिंडी देखी होगी ना, ये लाल भिंडी होती है, ये लाल भिंडी होती है। जैसे हरी भिंडी होती है तो उसमें क्लोरोफिल की मात्रा ज्यादा होती है, जो हरी भिंडी होती है उसमें क्लोरोफिल की मात्रा ज्यादा होती है, और जो लाल भिंडी होती है ना उसमें एंथोसाइनिन की मात्रा ज्यादा होती है, एंथोसाइनिन की मात्रा ज्यादा होती है। अंतर है दोनों में, है ना। टमाटर का जो लाल रंग है वो लाइकोपीन है, ये बच्चों वाले प्रश्न है। टमाटर का जो लाल रंग है वो क्या है? लाइकोपीन है। गाजर का जो लाल रंग है वो एंथोसाइनिन है, और जो पीला रंग है वो केराटिन है, जो पीला रंग है वो कैरोटीन है। गाजर का जो पीला रंग है वो कैरोटीन है, और जो लाल रंग है वो एंथोसाइनिन है, वो लिखा गया है। प्याज काटने पर आंसू आते हैं क्योंकि सल्फेनिक अम्ल पाया जाता है, क्योंकि क्या पाया जाता है? सल्फेनिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। आलू की प्रजाति अगर आपको याद करनी है कोई भी तो सिर्फ एक याद कर लीजिए, कुफरी। जब भी कहीं पर कुफरी कुफरी मिले, जब भी कहीं पर कुफरी कुफरी मिले तो वहां पर आपका क्या लगा देना है? आलू। कुफरी 370, कुफरी 340, कुफरी 34, कुफरी 38, कुछ भी मिल जाए तो वो आलू की प्रजाति होगी। किसकी प्रजाति होगी? आलू की प्रजाति होगी। भिंडी में आपका एंटीऑक्सीडेंट के भी कण पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट मतलब क्या है कि आ, जैसे कि आपके शरीर में अगर ऑक्सीजन की कमी है तो आप इसको लीजिए, भिंडी ज्यादा मात्रा में खाइए तो ऑक्सीजन कमी को पूरा करता है। कैल्शियम और आयरन भी अच्छा पाया जाता है, कैल्शियम और आयरन का भी स्रोत होता है भिंडी, ठीक है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 69। बेटा चिप्सोना इप्सोना नहीं याद करना, वो जो मिलते हैं चिप्सोना इप्सोना वो सब मार्केट जाते तो बोलते होंगे आपको, वो नहीं, कुफरी याद रखिए, कुफरी, है ना। चलिए, हाँ बेटा सल्फेनिक अम्ल है, सल्फोनिक नहीं है, ये सल्फेनिक है। जो लिखूंगा बस उसी को याद करना है, अपने मन से दिमाग मत लगाइएगा ज्यादा। उनहत्तरवां क्वेश्चन, पौधों में गूंटी लगाना, ये बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है, फेमस क्वेश्चन एग्रीकल्चर में सबसे, ये बात सबको पता होती है। गूंटी लगाने का मतलब क्या होता है? कलम विधि का एक प्रकार होता है। कलम विधि का क्या होता है? प्रकार होता है। जैसे आपने देखा होगा ना, आ, क्या होता है कि बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं, जैसे गुलाब का पौधा, तो गुलाब का पौधा उगाना तो उसकी कलम काट लो, कलम काट लो और कलम लगा दो तो लग जाता है। बात समझ आ रही है? हाँ, तो अलैंगिक वनस्पति जनन को ही हम लोग कहते हैं गूंटी लगाना। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे क्या लगा दें, कीटों के नियंत्रण के लिए, बीजों के अंकुरण के लिए, खरपतवार के लिए, है ना, या फिर वानस्पतिक प्रसारण के लिए। तो गूंटी लगाना क्या हो जाएगा? वानस्पतिक प्रसारण के लिए। अरे टू कॉमा फोर डी क्या है? टू कॉमा फोर डी, तो ये खरपतवार नाशी है। बहुत बार क्वेश्चन आया, टू कॉमा फोर डी क्या है? यानी टू कॉमा फोर डी खरपतवार नाशी।
अब ये कंप्यूटर से क्वेश्चन आ गए, कंप्यूटर से आ गए मतलब कि उनहत्तर नंबर तक, उनहत्तर नंबर तक है ना, उनहत्तर नंबर तक, उनहत्तर नंबर तक। तो उनहत्तर नंबर तक क्या है, साइंस के। क्या हो गया, अड़तीस पांच तैतालीस छह उनचास सत्तावन, है ना, सत्तावन दस सड़सठ और दो उनहत्तर, यानी विज्ञान से प्रश्न की संख्या है बारह प्रश्न। विज्ञान से कितने प्रश्न बने, तो आप कहेंगे सर जी बारह प्रश्न। अब किससे प्रश्न आ गए, तो आप कहेंगे कंप्यूटर से। ठीक है, किससे प्रश्न आ गए, आप कहेंगे सर जी कंप्यूटर से। कंप्यूटर से कितने प्रश्न हैं, तो मेरे हिसाब से कंप्यूटर से सिर्फ दो ही तीन प्रश्न हैं सिर्फ, है ना, एक दो और एक तीन, बस तीन। ठीक है, तीन भी नहीं है, दो ही तो हैं। कंप्यूटर से सिर्फ दो ही प्रश्न तो हैं, है ना। मोनोक्लाइमेक्स तो ये पर्यावरण से आ जाता है, है ना, मोनोक्लाइमेक्स तो ये पर्यावरण से आ जाता है, है ना, एफ ई क्लाइमेट्स ने इसका सिद्धांत दिया था, ठीक है ना, तो इकोलॉजी से आ जाता है। तो दो ही प्रश्न तो है कंप्यूटर से, तो कंप्यूटर से सिर्फ दो प्रश्न है। तो हम लोग इसको कल करेंगे, बताओ कल करेंगे कि अभी करेंगे? फिर कल के लिए कुछ बचेगा नहीं ना। सभी लोग बताएं, अभी करोगे कि कल करोगे? विज्ञान से बारह प्रश्न हो गए, कंप्यूटर से कितने प्रश्न हो गए? तो आप कहेंगे सर जी दो प्रश्न हो गए। कंप्यूटर के बाद किससे प्रश्न शुरू हो गए थे? कंप्यूटर के बाद प्रश्न किससे शुरू हो गए थे? आप कहेंगे पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से। पर्यावरण से कितने आएंगे बताया जाएगा। तो कंप्यूटर के कर लेते हैं, फिर छुट्टी कर देते हैं, या फिर कल ही करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बताओ अभी करेंगे अभी करेंगे, अरे यार तुम तो पीछे पड़ गए, अभी करेंगे तो कर लो सत्तरवां क्वेश्चन, सत्तरवां क्वेश्चन कर लो और लाइक का बटन दबा देंगे। अब तो अगर लगता है मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, जान दे रहे हैं आपके लिए, रोज शाम को सात बजे आ जाते हैं टाइम से, बिल्कुल पाबंदी होके, है ना। तो इसका भाग दो ले आएंगे, मॉडल पेपर वन का भाग दो ले आएंगे, है ना, क्योंकि हम भी थक जाते हैं, अब ज्यादा ले नहीं पाते हैं। हाँ, ईमेल, ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल। सही कह रहे हो नहीं कह रहे हो? ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? Electronic mail. ईमेल के जनक कौन है? रे टॉमलियन। ईमेल के जनक कौन है? रे टॉमलियन। सही लिखा है, यानी ये सही है। डब्ल्यू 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 के जनक कौन है? वर्ल्ड वाइड वेब के, वर्ल्ड वाइड वेब, इस बिल्कुल सही लिखा है। डब्ल्यू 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 के जनक कौन है? जल्दी बताओ, डब्ल्यू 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 के जनक कौन है? Tim Berners Lee, Tim Berners Lee.
ठीक है, सीपीयू कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट होता है क्या? सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? कंट्रोल होता है कि सेंट्रल होता है? जल्दी बताओ, कंट्रोल होता है कि सेंट्रल होता है? मैंने तो कंप्यूटर आपको पढ़ाया है, चार क्लासेस मैंने आपको पढ़ाई है मैराथन, याद करो। हाँ जल्दी से क्या होगा इसका आंसर, जल्दी बताओ फटाफट से। बिल्कुल सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं, ब्रेन कहते हैं इसको। ठीक है, तो कौन सा गलत हो जाएगा? सी वाला। और एएलयू का फुल फॉर्म होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, सही है एएलयू। ठीक है, तो ये हमने सत्तर क्वेश्चन कर लिए, इसको भी कर सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही नहीं है? अब देखो लोग छुट्टी पे भी जा रहे हैं, दो घंटे के बाद अब वो बोर हो गए, है ना। आप छुट्टी पे जा रहे हैं तो हम लोग भी अब छुट्टी पे चलेंगे, क्योंकि यहां से इकहत्तर नंबर क्वेश्चन से हम लोग कल करेंगे, इसको हम लोग कल करेंगे। ये मॉडल पेपर टू हो जाएगा, ठीक है। ये मॉडल पेपर वन के बाद मॉडल पेपर का वन का दूसरा वाला भाग हो जाएगा, ठीक है। बताओ जल्दी से कि अभी करना है, तो थक तो हम भी गए, तुम भी थक गए होगे। जल्दी बताओ, क्योंकि अब पर्यावरण से क्वेश्चन आएंगे, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी क्वेश्चन आएंगे, इसके बाद पर्यावरण के बाद यूपी स्पेशल से क्वेश्चन आएंगे, इसके बाद आपके करंट अफेयर के क्वेश्चन आएंगे, फिर इसके बाद आपके मिसलिनियस क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि बाकी सारे कंप्यूटर तो हो गए। रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, तो रीजनिंग कल ही करवा दिया जाएगा आपको, ठीक है। तो अगर क्लास पसंद आई, आपको मेहनत पसंद आई, और इससे कई गुनी ज्यादा मेहनत आपको पेड बैच में देखने को मिलेगी, है ना। जल्द से जल्द कोर्स पूरा कराया जाएगा, तीन तीन क्लासेस एक एक दिन में चलाई जाएंगी, पूरा बिल्कुल बढ़िया तरीके से, है ना। और इतना प्रमोशन तो मैंने आज तक कभी किसी बैच का नहीं किया, इस बैच का किया है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ अनोखा होने वाला है, बहुत ज्यादा अनोखा होने वाला है। मुझे इस बार एक से लेकर दस तक की सारी रैंक, लाइन से एक से लेकर दस तक की सारी रैंक समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की अपने यहां से चाहिए, और हमको वहीं पे बैठ के इंटरव्यू शूट करना है सबके साथ। बस इसी आशा के साथ क्लास को हम समाप्त करते हैं। Thank you very much. और SSG gurukul का ऐप आपके पास होना चाहिए और ये बैच आपके पास होना चाहिए किसी भी तरीके से, ठीक है, पक्की बात है ना। तो आज के लिए थैंक यू वेरी मच। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और देखते रहें SSG gurukul. कल मिलेंगे सेम टाइम सेम प्लेस।